Hi friends, welcome to IAS Corridor and this is Nitesh Sharma. हम आपके लिए के आए हैं Lecture नंबर 27 इस geography विद यू सीरीज का। देखिए आज के लेक्चर में हम जितने भी आपके डिफरेंट टाइप ऑफ क्लाइमेट्स हैं, जितने भी क्लाइमेटिक रीजन्स आपके वर्ल्ड के, वो सारे आज के लेक्चर में हमारे खत्म हो जाएंगे। और चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट कर, नहीं करते हैं और अपना कंटेंट देखते हैं कि आज के लेक्चर में हम कौन-कौन से क्लाइमेटिक टाइप्स पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स लास्ट लेक्चर में हमने आपका मेडिटेरेनियन क्लाइमेट टाइप तक खत्म आपका हो गया था। अब हम स्टार्ट करेंगे आपके स्टेपी क्लाइमेट से। देखिए आज के इस लेक्चर में हम steppe climate, China type climate, British type climate, फिर ताइगा क्लाइमेट एंड then ये टुंद्रा क्लाइमेट एट लास्ट हम पढ़ने वाले हैं। टुंद्रा क्लाइमेट आपका जो आ, बिल्कुल आपके पोल्स पे आपको देखने के लिए मिलता है वो आपका टुंद्रा क्लाइमेट होता है, ठीक है। उसको हम पोलर और आर्कटिक क्लाइमेट भी कहते हैं, या फिर जो अंटार्कटिका में आपको जो क्लाइमेट देखने के लिए मिलता है उसको भी हम टुंद्रा क्लाइमेट कहते हैं। तो चलिए हम स्टेपी क्लाइमेट से आपका स्टार्ट करते हैं अभी। तो इस स्टेपी जो क्लाइमेट है फ्रेंड्स, इसको हम और क्या कहते हैं? देखिए स्टेपी क्लाइमेट को हम टेम्परेट कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट भी क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं? Temperate continental. अभी टेम्परेट कॉन्टिनेंटल देखिए हमने जो सवाना आपका पढ़ा था वो हमारा ट्रॉपिकल क्लाइमेट था, ठीक है, वो ट्रॉपिक्स के अंदर आ रहा था। बट जो अब ये स्टेपी क्लाइमेट है ये आपके ग्रासलैंड्स हैं, ठीक है। सवाना भी आपका ग्रासलैंड था, स्टेपी भी आपके ग्रासलैंड्स हैं। और जो ये आपका टेम्परेट है, ठीक है, ये आपके टेम्परेट रीजन में मिलेगा। और टेम्परेट रीजन आपके कौन से होते हैं? एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल रीजन, यानी कि जो आपके ट्रॉपिक से ऊपर वाले रीजन है टेम्परेट्स, वो आपके टेम्परेट रीजन होते हैं। और वहां ये आपका क्लाइमेट जो मिलता है, ग्रासलैंड जो मिलते हैं उनको हम स्टेपी बोलते हैं, ठीक है। ये देखिए also called temperate grassland climate, समझ में आया होगा। और ये जो टेम्परेट ग्रासलैंड जो क्लाइमेट है ये आपके डेजर्ट्स को बॉर्डर करता है in the interior of the continent. जो आपके डेजर्ट्स है ना इंटीरियर में, कौन से डेजर्ट्स? कोल्ड डेजर्ट्स फ्रेंड्स, ठीक है। तो ग्रासलैंड्स आर प्रैक्टिकली ट्रीलेस। अब यहाँ पे जो ये जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स है, देखिए सवाना में हमने देखा था बहुत दूर दूर आपके ट्रीज मिलते थे, ठीक है, और बीच में आपकी ग्रास वगैरह थी, बुशेस थी, छोटे मोटे प्लांट्स थे। बट यहाँ पे जो ये ग्रासलैंड्स होते हैं टेम्परेट ग्रासलैंड्स, ये आपके ट्रीलेस होते हैं, यहाँ पे ट्रीज नहीं होते due to continentality deep within the interiors of the continent, जहां पे आपकी, अब यहाँ पे ट्रीज नहीं मिलते, क्यों? यहाँ पे रेन बियरिंग विंड्स, ये आपके कोस्टल जो एरियाज होते हैं उससे माइल्स आपके ऑफ किलोमीटर्स अंदर होते हैं, तो इस वजह से यहाँ पे जो रेन बियरिंग विंड्स है वो पहुंच नहीं पाती, और कुछ पहुंचते हैं तो उनके पास मॉइस्चर नहीं होता है, तो ये यहाँ पे प्रैक्टिकली ट्रीलेस आपका ये एनवायरनमेंट मिलता है आपको। नदर्न हेमिस्फीयर में जो ग्रासलैंड्स हैं वो बहुत एक्सटेंसिव है, एंटायरली कॉन्टिनेंटल हैं। फ्रेंड्स एक बात याद रखना, हम कभी भी आपका देखिए आप मैप जब भी देखेंगे, नदर्न हेमिस्फीयर देखेंगे, तो वहां जो लैंड का आपका एरिया है ना वो बहुत ज्यादा है, कॉन्टिनेंट्स आपके बहुत ज्यादा है। बट जब आप साउथ की तरफ देखते हैं तो जब आप, आप साउथ में 40 डिग्री साउथ से नीचे जाएंगे, यानी कि 40 डिग्री साउथ लैटिट्यूड से ऊपर जाएंगे, जैसे कि 50 डिग्री साउथ लैटिट्यूड हो गया, 60 डिग्री साउथ लैटिट्यूड हो गया, तो वहां पे आपको फिर लैंड देखने के लिए नहीं मिलता, और जो भी लैंड आपको मिलता है वो बहुत ही कम लैंड होता है, यानी कि उस पर जो कॉन्टिनेंटल तो कोई इफेक्ट ही नहीं होता है, और वहां पे जो भी इफेक्ट होगा मैरीटाइम वाला इफेक्ट होता है, ठीक है। In Eurasia they are called steppes. Eurasia में इनको हम स्टेपी बोलते हैं। यूरेशिया क्या होता है आपका? Europe plus Asia. And stretch to eastwards from the shore of Black Sea to the foothills of Atlas mountains. ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको जो ग्रास लैंड्स हैं हमारे पास पूरे वर्ल्ड के, तो वो मैंने यहाँ पे दिखा दिया। देखिए जो स्टेपी है आपका, वो आपका यहाँ पे येलो कलर में आपको दिख रहा है। देखिए नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में भी है, ये आपका यूरोप में देख रहे हैं कहाँ कहाँ पूरा आपका यूरोप में फैला हुआ है पूरा, ठीक है। उसके बाद आपका अफ्रीका में भी आपको देखने के लिए मिलेगा ये, और उसके नॉर्थ अफ्रीका में है, फिर साउथ में है, और आपके नदर्न पार्ट में देखिए ऑस्ट्रेलिया के नदर्न पार्ट में भी आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे हमने सवाना भी दिखाया है आपका। सवाना को आप ये आ, इससे पूरा स्टेपी से कंपेयर कर सकते हैं। स्टेपी आपको टेम्परेट एरियाज में देखने के लिए मिलेगा। और बाकी ये देखिए जो आपके ट्रॉपिक्स हैं, यहाँ पे आपको सवाना, ये देखिए पूरा ये सवाना है आपका, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड ये सवाना है, तो यहाँ पे आपको ये सवानास देखने के लिए मिलेंगे फ्रेंड्स। देखिए जैसे अब सवाना को अलग-अलग रीजन में हम अलग-अलग नाम से अलग-अलग ग्रासलैंड अलग-अलग नाम होते थे सवाना ग्रासलैंड्स के, ऐसे भी ऐसे ही यहाँ पे आपके अलग-अलग ग्रासलैंड्स के नाम है। देखिए ये आपके नदर्न ग्रेट प्लेन्स हो गए, ये आपके इंटर माउंटेन ग्रासलैंड्स हैं, यहाँ पे आपके नदर्न अमेरिका प्रेरीज हैं ये आपकी। ये फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ जाइए, ये आपके पैटागोनिया स्टेपी हैं, यहाँ पे आपके पेम्पाज एंड कंपोज है, ये भी आपके ग्रासलैंड्स हैं फ्रेंड्स। ये आपके आ, मैंने आपको पहले भी बताया था, और ये आपके टेम्परेट ग्रासलैंड्स है, ठीक है। यहाँ देखिए ये आपके साउथ अफ्रीकन में वेल्ड ग्रासलैंड्स हैं, ये आपके यहाँ पे फिर ईस्ट अफ्रीका के हैं कुछ ग्रासलैंड्स। ये देखिए ये न्यू गिनी में, यहाँ पे भी आपके ग्रासलैंड्स, न्यूजीलैंड में और साउथ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में आपको देखने के लिए मिलेंगे। ये आपको मंगोलियन स्टेपी मिलेगी, यूरेशियन स्टेपी ये है आपकी फ्रेंड्स, जो ये वाला रीजन है ये आपकी यूरेशियन स्टेपी है। कजाकिस्तान जो वाला रीजन है वहाँ पे कजाक स्टेपी है आपकी। फिर ये आपका देखिए डोरियन स्टेपी इसको बोलते हैं, और ये अमूर जो रिवर है आपकी उसका बेसिन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपके जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं हमने सारे आपके यहाँ पे मैप में देख लिए हैं। एक बार और हम फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हम आ, आपके देख लेते हैं कि अलग-अलग ग्रासलैंड्स को किस किस नाम से पुकारा जाता है अलग-अलग रीजन्स में आपका। जैसे कि ये हंगरी और उसको जो आसपास के इलाके हैं वहाँ पे पुस्तास बोलते हैं। नॉर्थ अमेरिका का जो मैंने आपको अभी रीजन दिखाया था, जो आपका between the foothills of Rockies और ग्रेट लेक्स के बीच में आता है, उसको प्रेरीज बोलते हैं वहाँ। पेम्पास बोलते हैं इसको अर्जेंटीना एंड यूराग्वे में। देखिए रेन शेडो इफेक्ट है, यहाँ पे ट्रीज क्यों नहीं होते, यहाँ पे आपको पता है ना, ये अर्जेंटीना और यूराग्वे आपकी साउथ अमेरिका में है, और साउथ अमेरिका में आपकी एंडीज आ जाती हैं, जो वो विंड्स आती है वो एंडीज के, ये आपका कौन सी साइड पड़ जाता है, ये आपका पेम्पास एंडीज के रेन शेडो एरिया में पड़ जाता है, लेकिन जो वहां पे विंड्स पहुंचती हैं आपकी वो मॉइस्चर नहीं होता है उनमें, कूल ड्राई विंड्स होती हैं फ्रेंड्स आपकी, तो इस वजह से यहाँ बारिश नहीं हो पाती है, और ये आपकी एंडीज का रेन शैडो, रेन शैडो इफेक्ट होता है। फिर अब आपका बुश वेल्ड, ये थोड़ा सा आपका ट्रॉपिक्स में, ट्रॉपिकल एरियाज में ज्यादा है, ट्रॉपिक्स में ज्यादा है, तो ये आपका नॉर्दर्न साउथ अफ्रीका में मैंने भी आपको दिखाया। हाई जो वेल्ड होता है वो आपका सदर्न साउथ अफ्रीका में है, ये आपका टेम्परेट में ज्यादा है। अब जो डाउन्स हैं आपके वो कहाँ मिलते हैं आपके ऑस्ट्रेलिया, कहाँ पे मुरे डार्लिंग बेसिन में, southern Australia, south east Australia में मैंने आपको दिखाया था ना। फिर आपके कैंटरबरी, ये आपका कहाँ मिलता है फ्रेंड्स, ये आपका न्यूजीलैंड में मिलता है। यहाँ पे भी ये टेम्परेट ग्रासलैंड्स आपके देखे जाते हैं, इनको कैंटरबरी प्लेन्स भी हम बोलते हैं। ये भी मैं आपको फिगर में दिखाऊंगा इसी लेक्चर में। देखिए अगर हम अब स्टेपीज के क्लाइमेट की बात करते हैं तो ये आपका कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट है, ठीक है, मतलब आपका कोस्ट से बहुत ज्यादा दूर होता है, और नॉर्दर्न जो हेमिस्फीयर है वहां तो ये बहुत ही ज्यादा कॉन्टिनेंटल है, बाकी सदर्न जो हेमिस्फीयर है वहां पे आपको, आ, आपके मार्जिन पे मिल सकता है कॉन्टिनेंट्स के, यानी कि आपका मैरीटाइम इन्फ्लुएंस हो सकता है वहां। तो एक्सट्रीम्स होते हैं, बहुत ज्यादा टेम्परेचर एक्सट्रीम होते हैं। टेम्परेचर्स आपके ग्रेटली वेरी करते हैं कहाँ पे, समर पे एंड विंटर में, यानी कि समर में थोड़ा हॉट और विंटर में थोड़ा कोल्ड। ये देखिए विंटर्स कोल्ड होती हैं, summers are hot, summers are very warm, और इनका जो टेम्परेचर होता है 18 से 20 डिग्री सेल्सियस तक चलता है। ये टेम्परेट रीजन की बात कर रहे हैं हम, ठंडे इलाके में आ गए तो वहां समर थोड़ी आपकी वार्म होंगी। और जो स्टेपी टाइप ऑफ क्लाइमेट है आपका सदर्न हेमिस्फीयर में, वो कभी आपका सीवियर नहीं होता है। देखिए सदर्न हेमिस्फीयर में मैंने आपको बताया ना, वो कॉन्टिनेंटल जो आपका कॉन्टिनेंट्स के मिड में जो यहाँ पे आपको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखने के लिए मिलते हैं, तो वो जो कॉन्टिनेंटलिटी इफेक्ट है आपका सदर्न हेमिस्फीयर में वो वहां देखने के लिए नहीं मिलता। और मैरीटाइम इन्फ्लुएंस ज्यादा होता है क्योंकि कोस्टल एरियाज में ज्यादातर पाए जाते हैं। और जो सदर्न हेमिस्फीयर में आपका, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स, देखिए इस फिगर में आप थोड़ा ध्यान से अगर देखेंगे ना, यहाँ देखिए ये आपका क्या है, ये आपका हो गया फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका इक्वेटर है, ये आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है। देखिए ये वाला ग्रासलैंड पूरा आपका अंदर है, कोस्टल एरियाज में नहीं है। ये वाला ग्रासलैंड यहाँ पे पूरे कॉन्टिनेंटलिटी आपका इफेक्ट आ रहा है, ये वाला पूरा आपका अंदर है बीच में। बट अगर हम सदर्न हेमिस्फीयर में जाते हैं, देखिए यहाँ पे आपके 60-70 डिग्रीज तक आपका लैटिट्यूड तक 60-70 यहाँ पे देखिए अगर हम बात करते हैं तो लैंड देखिए कितना सारा है यहाँ पे, ओशन उतने नहीं है। लेकिन अगर हम सदर्न हेमिस्फीयर में जाएंगे तो 40 डिग्री साउथ के ऊपर हम चलते जाएं, जैसे 50 डिग्री साउथ पे जाएं तो वहाँ लैंड आपका कम होता जाता है। और यहाँ देखिए यहाँ पे लैंड आपका कोई बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव नहीं है, और जो यहाँ पे ग्रासलैंड आपके लिए देखने के लिए मिल रहे हैं वो आपके कहाँ पे मिल रहे हैं, उन पर मैरीटाइम इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा होगा क्योंकि वो आपके कोस्टल एरियाज के आसपास है। और यहाँ देखिए इस वाले एरिया में तो यहाँ पे कुछ कॉन्टिनेंटलिटी इफेक्ट होगा ही नहीं फ्रेंड्स। यहाँ क्या होगा, यहाँ बहुत छोटा सा एरिया है और इस पे आपका कोस्टल इफेक्ट होगा ही होगा, मैरीटाइम इन्फ्लुएंस होगा ही होगा, इसलिए यहाँ बहुत ज्यादा आपका टेम्परेचर वेरी नहीं करते हैं समर्स में और विंटर्स में। तो यहाँ पे मैरीटाइम इन्फ्लुएंस होता है, एक जैसा एनवायरनमेंट रहता है।
तो इसलिए फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था जो हमारा सदर्न हेमिस्फीयर का जो क्लाइमेट है स्टेपीज का, वो आपका सीवियर नहीं होता, कभी भी सीवियर नहीं होता। एवरेज रेनफॉल अगर हम बात करेंगे 45 सेंटीमीटर के अराउंड होती है और ये वेरी करती रहती है 25 से 75 सेंटीमीटर। देखिए तो लोकेशन लोकेशन पे आपका डिपेंड करता है। अब यहाँ एक बात नोटिस करने लायक है, जो हैवीएस्ट रेन आती है वो कब आती है? जून एंड जुलाई में आती है, यानी कि late spring and early summer में आपकी क्या आएगी, हैवीएस्ट रेन यहाँ पे आती है। Most of the winter months उनका क्या है, देखिए विंटर मंथ्स में आपका यहाँ पे समर में रेनफॉल आ गई है ना, early early summer and spring में रेनफॉल आई है। अब जो विंटर मंथ्स है वहाँ पे बहुत कम प्रेसिपिटेशन होती है। और देखिए 2.5 सेंटीमीटर की प्रेसिपिटेशन बहुत कम है। और ये भी कैसे आती है, ये जब ओकेजनल आपके जो डिप्रेशंस होते हैं, यानी कि अब देखिए टेम्परेट रीजन्स में हम बात कर रहे हैं और वो भी डिप्रेशंस की, तो कौन से साइक्लोन्स होंगे, यानी कि temperate cyclones, extra tropical cyclones होंगे यहाँ पे। और वो किस वजह से आते हैं, जब वेस्टर्लीज होती हैं, वो वेस्टर्लीज के पाथ को फॉलो करते हैं। बहुत बार आपके जो टेम्परेट साइक्लोन्स होता है, जब मैंने आपके टेम्परेट साइक्लोन्स पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बताया था, और ये यहाँ पे कई बार इस वजह से यहाँ पे बारिश होती है। और जो maritime influence in the southern hemisphere, वो आपका ज्यादा रेनफॉल करता है। देखिए मैंने अभी आपको सदर्न हेमिस्फीयर में बताया कोस्ट पे पाए जाते हैं, मैरीटाइम इन्फ्लुएंस ज्यादा होगा, आपके ओशन के पास है ये ऐसे जो स्टेपीज हैं तो वहां रेनफॉल आपकी ज्यादा होगी। कोई कॉन्टिनेंटलिटी इफेक्ट वहां पे नहीं है, बहुत ज्यादा अंदर नहीं है, कॉन्टिनेंट्स के कोस्ट पे आते हैं तो आराम से रेन बियरिंग विंड्स आती हैं और कोस्ट पे पहुंचने के बाद वो वहां पे रेन कराती हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, चलिए हम यहाँ पे एक लोकल विंड की आपसे बात कर रहे हैं जो ईस्टर्न स्लोप है आपके रॉकीज में। रॉकीज कहाँ है? आपके नॉर्दर्न अमेरिका में है। एक लोकल विंड आती है, जैसे फॉन है ना आपकी स्विट्जरलैंड में, हमने ये रॉकी पढ़ी थी आपकी चिनूक, फॉन और ये बहुत सारी विंड्स आपकी मैंने पढ़ाई थी जब हम लोकल विंड्स आपके टाइप ऑफ विंड्स डिस्कस कर रहे थे। जैसे कि फॉन है स्विट्जरलैंड में, वैसे ही आपकी ईस्टर्न स्लोप्स पे आती है रॉकीज के, ठीक है। और इस विंड का नाम होता है चिनूक। ये साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में आती है, कहाँ पे? प्रेरीज में। प्रेरीज के आपके स्टेपीज हैं, ग्रासलैंड्स आपके नॉर्दर्न अमेरिका में, और ये आपके लोकल पैचेस पे इफेक्ट डालती है। चिनूक का मतलब होता है स्नो ईटर, क्योंकि स्नो को मेल्ट कर देती है वहां पे, और उसका मतलब होता है आपकी माइल्ड विंटर्स, आपका जो मौसम होता है वो थोड़ा ठीक हो जाता है, अच्छा हो जाता है। देखिए इस फिगर में मैं आपको बताता हूँ आपकी जो ये रॉकीज हैं वो कहाँ हैं। देखिए फ्रेंड्स ये आपकी रॉकीज हैं, ठीक है, और ये ईस्टर्न साइड कौन सी वाली, ये वाली इसकी ईस्टर्न साइड है, ठीक है, ये वाली इसकी ईस्टर्न साइड है। और ये आपकी कौन सी चिनूक जो विंड है वो इसकी ईस्टर्न साइड से आती है और इधर आके फ्लो करती है, ठीक है। ये देखिए आपकी रॉकीज यहाँ, चिनूक इधर आएगी और ये प्रेरीज में आपकी जाएगी। कहाँ पे चिनूक इधर आएगी और प्रेरीज में जाएगी, और आपको यहाँ पे कुछ जो स्नो वगैरह होती है उसको भी मेल्ट कर देती है, खा जाती है, इसलिए इसको स्नो ईटर बोलते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा, जो हमारा ये वाला एरिया है आपका, इसको हम wheat bowl of the earth भी बोलते हैं, या ब्लैक अर्थ भी बोला जाता है। यूक्रेन वाली जो स्टेपीज है इसको ब्लैक अर्थ बोला जाता है, बट यहाँ पे जो ये वाली आपकी स्टेपीज है वीट बाउल ऑफ अर्थ बोलते हैं। बहुत सारा वीट यहाँ पे आपका पाया जाता है। फिर जो आपके न्यूजीलैंड के ग्रासलैंड्स हैं, इनको कैंटबरी आपके प्लेन्स बोलते हैं, कैंटबरी ग्रासलैंड्स बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे इसका वेजिटेशन पढ़ लेते हैं कि कैसी वेजिटेशन मिलती है और क्या-क्या यहाँ पे आपकी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज होती हैं। देखिए चलिए अब वेजिटेशन पढ़ते हैं, यहाँ पे कैसी वेजिटेशन है। जो हमारा डिफरेंस है आपका ट्रॉपिकल सवाना में, यानी कि जो ट्रॉपिक्स के ग्रासलैंड्स हैं और जो आपके टेम्परेट के ग्रासलैंड्स हैं, वहां पे क्या डिफरेंस है। देखिए सवाना में क्या है कि यहाँ पे आपको ट्रीज मिलेंगे लेकिन दूर दूर मिलेंगे और बीच में आपको ग्रासेस, श्रब्स और आपके बहुत सारे छोटे छोटे पौधे मिलते हैं, आपके प्लांट्स मिलते हैं। बट जो स्टेपीज में है वो आपके ट्रीलेस होते हैं और जो ग्रासेस हैं वो आपकी शॉर्टर होती हैं, और जबकि आपकी सवानाज में जो ग्रासेस है वो टॉलर होती हैं। बट एक इंपॉर्टेंट बात यहां रखने वाली है कि जो आपके यहाँ पे वेजिटेशन है वो आपके क्या है, आपकी ग्रासेस फ्रेश और न्यूट्रिशियस होती हैं। सवाना वाली जो ग्रास है ना आपकी फ्रेंड्स, सवाना वाली ग्रास आपकी कभी भी न्यूट्रिशियस नहीं होती है, बट आपकी जो टेम्परेट यहाँ पे स्टेपीज में ग्रास मिलती है, वो ग्रास मिलती है वो आपकी न्यूट्रिशियस होती है। This is typical of the grass of wheat land in North America, the rich black earth और chernozem areas of Russian Ukraine. देखिए मैंने अभी आपको बताया था कि ब्लैक अर्थ बोला जाता है उस वाले एरिया को, जो आपका चेर्नोजेम एरिया, चेर्नोजेम एक सॉइल टाइप, ब्लैक अर्थ, वहां पे ब्लैक सॉइल मिलता है आपका, ब्लैक अर्थ को या फिर उसको चेर्नोजेम एरिया बोलते हैं। ये यूक्रेन और रशिया की स्टेपीज होती हैं, उनको बोला जाता है आपका ब्लैक अर्थ, ठीक है। और better watered areas of Asiatic steppes, मैंने अभी आपको मैप में दिखाया था कौन से रशियन और ब्लैक अर्थ है आपका और एशियाटिक स्टेपीज। जहां पे आपकी रेनफॉल लाइट होती है, ये कम होती है, तो वहां पे आप या फिर आपका जो सॉइल है वो आपका पुअर होगा, ज्यादा फर्टाइल नहीं होगा। ये कहाँ मिलेगा आपको फ्रेंड्स, ये मिलेगा आपको कॉन्टिनेंटल इंटीरियर्स में एशिया के, तो वहां पे आपकी शॉर्ट स्टेपी टाइप ग्रास आपकी प्रिवेल करेगी। ग्रास, छोटी वाली ग्रास कहाँ होगी आपकी, जहां आपकी रेनफॉल लाइट होगी, सॉइल्स आपके ज्यादा फर्टाइल नहीं होंगे, और ये आपको इंटीरियर्स में मिलेगा, कॉन्टिनेंट के इंटीरियर्स में मिलेगा एशिया वगैरह में। Grasses are not only shorter but also wiry, ठीक है, वायरी मतलब लीन होती है, टफ होती है, स्पार्स होती है, थिनली डिस्पर्स्ड और स्कैटर्ड ग्रासेस यहाँ देखने के लिए मिलती है। जो ये एरियाज होते हैं सूटेबल फॉर एरेबल फार्मिंग, और जो एरियाज है यहाँ पे, यहाँ आप फार्मिंग कर सकते हैं and use for some ranching. Friends ranching देखिए क्या होता है, कैटल की रियरिंग को हम रेंचिंग uh, बोलते हैं, और ये आपको हाई प्लेन्स ऑफ यूएसए में आपका देखने के लिए मिलती है, क्योंकि कैटल्स यहाँ पे आपके कैटल शीप्स वगैरह यहाँ पे क्यों उनको रियरिंग कर सकते हैं उनका, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको न्यूट्रिशियस ग्रास, अच्छी ग्रास मिल रही है, और सवाना में इतना कैटल देखने के लिए नहीं मिला था आपको, वहां पे कैटल तो था लेकिन बहुत कम था। क्यों? रेंचिंग नहीं थी सवाना में इतनी ज्यादा, क्यों? क्योंकि वहां जो ग्रास थी वो न्यूट्रिशियस नहीं थी। फॉडर कहाँ से आएगा फ्रेंड्स?
अच्छा, अगर हम अब बात करते हैं आपका, अगर हम थोड़ा सा टेम्परेट रीजन में पोलवर्ड चलते हैं, थोड़ा पोल्स की तरफ चलते हैं, तो यहाँ पे प्रेसिपिटेशन आपकी थोड़ी सी बारिश, रेनफॉल आपकी इंक्रीज होती है, जो कि आपका क्या देती है, transitional zone of wooded steppes, जहां पे आपके वुडेड स्टेपीज यानी कि अब आपकी जो पहले ग्रास थी स्टेपीज में, अब पोलवर्ड्स हम चलेंगे, थोड़ी सी बारिश होती है तो वहां आपके थोड़े से कॉनिफर्स यानी कॉनिफर्स ट्रीज आपके देखने के लिए मिलते हैं। कल्टीवेटेड रीजन्स की बात करते हैं तो वीट फार्म्स आपको प्रेरीज में देखने के लिए मिलेंगे, जो हमने नॉर्थ अमेरिका में बताया था। Double rows of trees are planted around the house. यहाँ पे देखिए जो हाउस होता है ना, वहां पे हाउस के चारों तरफ double row of tree plant होती है। क्यों? जो स्ट्रॉन्ग विंड होती है ना, जो आपकी चिनूक आती है, मैंने बताया था ना प्रेरीज में आपकी चिनूक विंड आती है आपके ईस्टर्न साइड से, रॉकीज से, तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए एक ये शेल्टर बेल्ट लगाते हैं ट्रीज की। वो विंड जब आती है तो जो ट्रीज की शेल्टर बेल्ट होती है उसकी स्पीड कम कर देती है और हाउसेज आपके प्रोटेक्टेड रहते हैं। जो आपकी ग्रास है यहाँ पे have been replaced by more nutritious lucerne और अल्फला ग्रास। याद रखना फ्रेंड्स, जो ये अल्फला ग्रास, न्यूट्रिशियस ग्रास आपकी साउथ अमेरिका में पेम्पास रीजन वगैरह में भी यहाँ पे देखने के लिए मिलती है for cattle and sheep rearing. ये आपकी न्यूट्रिशियस ग्रास होती है अल्फला ग्रास, याद रखना अल्फला ग्रास ये आपकी होती है और अच्छी न्यूट्रिशियस ग्रास है। Temperate grasslands are now the leading ranching regions. देखिए यहाँ पे आपका जो कैटल और शीप रियरिंग होती है वो बहुत ज्यादा देखने के लिए मिल रही है। रेंचिंग का मतलब यही होता है कैटल और शीप की रियरिंग, ठीक है, फॉर डिफरेंट पर्पसेज, यानी कि उनके डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए, मीट वगैरह के लिए भी। This type of migratory uh, animal grazing has almost disappeared from the major grasslands. ये जो माइग्रेटरी एनिमल ग्रेजिंग थी अब वो uh, नहीं रही है। अब भी कुछ है लेकिन हर्डर्स हैं जो कुछ आपके वॉन्डरिंग ट्राइब्स हैं, इधर से उधर घूमते रहते हैं ग्रेजिंग के लिए, जैसे कि आपके किर्गिज हो गए एंड कजाक्स हो गए। आपको कहाँ मिलेगा? एशियाटिक स्टेपीज में देखने के लिए मिलेगा, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, वहां आपको देखने के लिए मिलेगा। अब फ्रेंड जो आपके टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं ये आइडल होते हैं वीट कल्टीवेशन के लिए। लेवलनेस जो है स्टेपीज का and other temperate grasslands all over the world making ploughing and harvesting a comparatively easy job. देखिए जो प्लगिंग और हार्वेस्टिंग होती है यहाँ पे वो बहुत आ, आपके इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है, आसान होती है। प्रेरीज अर्जेंटीना में जो पेम्पास है, यूक्रेनियन की जो स्टेपीज है, डाउन ऑफ ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे आपका जो एग्रीकल्चर है वो कंप्लीटली मैकेनाइज्ड है, ठीक है। पेस्टोरल फार्मिंग आपकी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। फ्रेंड चलिए मैं आपको पेस्टोरल फार्मिंग में बताता हूँ आपकी पेस्टोरल फार्मिंग क्या होती है। देखिए जो पेस्टोरल फार्मिंग है आपकी, यहाँ पे हम लाइव स्टॉक कैटल को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम ग्रो, जो क्रॉप्स होती है ना उनको ग्रो करने में ध्यान नहीं देते हैं। जैसे कि मैं अगर आपको एग्जांपल तो डेयरी फार्मिंग कर, करते हैं यहाँ पे, ठीक है, मीट के लिए, बीफ के लिए, बीफ जो वाले जो कैटल होते हैं उनकी मीट के लिए उनको हम यहाँ पे रेज करते हैं। शीप को रेज करते हैं क्योंकि शीप से हमें वूल मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो एरेबल फार्मिंग है आपकी, वो आपका क्रॉप से ज्यादा आपके लाइव स्टॉक्स पे, आपके कैटल्स पे, आपके शीप्स वगैरह पे आपका क्या करती है, फोकस करती है।
चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो आपकी मेजर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, ये प्रेरीज में आपकी वीट ग्रेनरीज है, रेंचिंग होता है, पुस्ताज में आपका ब्लैक सॉइल है, आपका हंगरी में मिलता है पुस्ताज, वीट प्रोडक्शन अच्छा होती है, शुगर आती है आपकी शुगर बीट से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फिर आपके देखिए जो ये कंट्रीज हैं यहाँ पे दी हुई है, यहाँ पे ये सब होता है। पेम्पाज में अल्फला आपकी न्यूट्रिएंट रिच ग्रास है, ranching, cattle rearing, dairy products, wheat producing region depends on wheat and beef export. यहाँ पे शीप एंड जो आपके डाउन्स और कैंटरबरी है, ये आपके ऑस्ट्रेलिया में और आपका डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में है, कैंटरबरी आपका न्यूजीलैंड में है। तो यहाँ पे आपका शीप कैटल रियरिंग होता है और यहाँ पे एक मेरिनो शीप है जिससे कि आपकी वूल प्रोडक्शन होती है। अगर हम साउथ अमेरिका की आपके वेल्ड्स की बात करते हैं तो यहाँ पे मेज फार्म है, शीप और कैटल रियरिंग होता है। देखिए एक और इंपॉर्टेंट एक और चीज मैं आपको बताता हूँ, वेल्ड्स में जो आपकी शीप मिलती है वो कौन सी मिलती है, यहाँ पे एक शीप रियरिंग होती है और स्पेशल टाइप की गोट आपको मिलती है, अगोरा गोट। क्या मिलती है वेल्ड्स में? Angora goat, A G O R A, Angora goat, ठीक है। वो उसका आ, आ, मीट वगैरह के लिए कुछ यूज करते हैं उसका। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं आपके दूसरे क्लाइमेट पे जिसको हम जानते हैं चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट के नाम से। ये हमारा वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन का क्लाइमेट होता है। देखिए आप ये नाम से ही समझ जाते हैं, ठीक है। टेम्परेट का मतलब है जो ट्रॉपिक्स के ऊपर आपका मिलेगा, ठीक है, और टेम्परेट रीजन में यानी कि थोड़े से ठंडे कोल्ड रीजन से मिलेगा ट्रॉपिक से ऊपर, जहां सन आपका डायरेक्टली ओवरहेड नहीं होता। वार्म का मतलब है आपका थोड़ा सा गर्म रहेगा ये वाला क्लाइमेट। और ईस्टर्न मार्जिन का क्या मतलब है कि जो कॉन्टिनेंट्स के जो ईस्टर्न कोस्ट होगा, जो ईस्टर्न मार्जिन होंगे, वहां आपको ये देखने के लिए मिलेगा। अब ये देखिए आपका कहाँ मिलता है, ये वाला जो क्लाइमेट है कहाँ मिलता है, ये आपका 20 से 35 degree north and south latitude में मिलता है। कौन से लैटिट्यूड में? 20 से 35 डिग्री के बीच में मिलता है दोनों हेमिस्फेयर्स में। और ये warm temperate latitude just outside the tropics, और ये मतलब कुछ तो ट्रॉपिक्स में भी आता है और कुछ आउटसाइड ट्रॉपिक्स भी होता है, on the east coast in both hemispheres. जो डिफरेंट वेरिएंट हैं वार्म टेम्परेट, देखिए अलग अलग अब वेरिएंट हैं हमारे पास इसके चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट के, अलग अलग रीजंस के ऊपर डिपेंड करता है वो, ठीक है। अब ये गल्फ टाइप क्लाइमेट की अगर एक पहला जो है हमारे पास वो चाइना टाइप है। देखिए जो चाइना और उसके आसपास वाले रीजन में है उसको हम चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट भी बोलते हैं, टेम्परेट मानसून क्लाइमेट बोलते हैं, क्योंकि हमने जब आपका मानसून क्लाइमेट पढ़ा था तो वहां पे इंडिया में बताया था कि कैसे वहां मानसून आता है और कैसे आपका रिट्रीटिंग मानसून होता है, ठीक है। रेनी सीजन में आपकी बारिश होती है मानसून के टाइप में। तो यहाँ चाइना में भी ऐसे ही वो आपका ट्रॉपिकल मानसून था, ये आपका टेम्परेट मानसून वाला क्लाइमेट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, ठीक है, मानसून वाला। गल्फ टाइप क्लाइमेट ये भी हम देखेंगे और नेटल टाइप क्लाइमेट भी हम आपके देखेंगे। देखिए नेटल आपको अगर याद आ रहा होगा तो आ, कुछ गांधी जी से कुछ रिलेटेड है नेटल में। चलिए मुझे कमेंट करके बताइए, देखता हूं आपको कितना याद है ये गांधी जी से कुछ रिलेटेड था नेटल से, तो कमेंट करके मुझे आप नीचे बताइए। चलिए मैं आपको एक बार ये आपका फिगर में भी ये क्लाइमेट वगैरह सारा आपको दिखा देता हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पे कुछ आ, मैंने आपका दिखाया हुआ है। देखिए ये आपका जो क्लाइमेट है इसको हम गल्फ टाइप ऑफ क्लाइमेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गल्फ टाइप ऑफ क्लाइमेट, ठीक। ये आपका नॉर्थ अमेरिका में आपको देखने के लिए आ, मिलता है। उसके बाद ये जो आपका क्लाइमेट है, ये एक, ये दो और ये तीन, तीनों की तीनों जो आपके सदर्न हेमिस्फीयर में क्लाइमेट पढ़ रहे हैं, ये तीनों, इनको हम नेटल टाइप ऑफ क्लाइमेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेटाल टाइप ऑफ क्लाइमेट बोलते हैं, क्योंकि आपको पता है साउथ अफ्रीका में नेटल एक यहाँ पे एक जगह है, तो उसके नाम के ऊपर ये वाला क्लाइमेट का नाम यहाँ पे रख दिया है। और अब हम ऊपर जाएंगे, यहाँ पे चाइना वाले साइड जाएंगे, तो यहाँ क्या बोलते हैं चाइना जापान वगैरह में, ये इसको बोलते हैं चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट, जो मानसून टाइप के जैसा होता है। अगर हम एक चीज और देखते हैं तो यहाँ पे आपका टाइफून का ट्रैक है, इस क्लाइमेट को टाइफून से इन्फ्लुएंस करते हैं। और जो आपके गल्फ वाला क्लाइमेट है ये आपका यहाँ, इनको कौन इन्फ्लुएंस करता है? इसको हमारे हरिकेन्स इन्फ्लुएंस करते हैं और टॉर्नेडो इन्फ्लुएंस करते हैं। अगर आप देख पा रहे हैं टॉर्नेडो क्या होता है, आपके थंडर स्टॉर्म्स होते हैं सीवियर जो इस रीजन में आते हैं। ये देखिए ये आपका हरी, ये आपका कहाँ पे है फ्रेंड्स? एक चीज और समझिएगा, यहाँ पे इस क्लाइमेट में मैंने आपको बताया था कि जो क्लाइमेट आपका 20 से 35 डिग्री यानी कि 20 to 35 degree north and south, देखिए यहाँ पे 20 से 35 है, ठीक है। हर जगह आपको वो चीज देखने के लिए नहीं मिलेगी। ये वाला क्लाइमेट आप कह सकते हैं 23, 22 से लेके 35 के बीच में होगा। यहाँ पे देखिए ट्रॉपिक्स में नहीं जाता है, टेम्परेट में रहता है, तो इसलिए हर जगह एक जैसी कंडीशंस आपकी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखिए जो नेटाल टाइप ऑफ क्लाइमेट है, यहाँ पे आपकी एक लोकल विंड होती है सदर्ली रीजन में, जिसका नाम है आपका पेम्पेरो, कि वो इस क्लाइमेट पे इन्फ्लुएंस डालती है। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो नेटल वाला रीजन है साउथ अफ्रीका में, यहाँ पे बर्ग विंड आती है, जो कि वेस्टर्लीज है आपकी सारी की सारी, क्या है वेस्टर्लीज है, बट लोकल विंड्स का नाम दे दिया गया अलग अलग रीजंस के पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक सिडनी सदर्ली बस्टर्स विंड आती है, वो इस पे इफेक्ट डालती है। अब देखिए ये वाला जो रीजन है आपका वो पूरा वेस्टर्लीज का चल रहा है, तीनों विंड वेस्टर्लीज है। और यहाँ पे मैंने आपको बताया चाइना टाइप में यहाँ पे क्या है, टाइफून ट्रैक है। और ये भी मैंने आपको बताया कि टाइफून हुरिकेन्स वगैरह सब जैसे इंडिया में जो साइक्लोन्स आते हैं, ठीक है, उसी के ऊपर होता है। और फ्रेंड्स अभी रिसेंटली एक इंडिया में साइक्लोन आया है, आ रहा है, जिसका ताउते नाम है। क्या नाम है? ताउते नाम है। म्यांमार ने उसकी नेमिंग की है। ताउते के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना। वेस्टर्न कोस्ट पे हमारा हिट कर रहा है ये, केरला हमारा, तमिलनाडु, आपका कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा और गुजरात को हिट, आ, मतलब हिट आज किया होगा शायद इसको, गुजरात को हिट कल भी किया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्पीड की, विंड की स्पीड है वो अराउंड 150 टू 170 किलोमीटर पर आवर्स है। काफी डिस्ट्रक्शन भी कर रहा है। लाइफ लॉस तो कम है क्योंकि गवर्नमेंट ने एनडीआरएफ की टीम्स को डिप्लॉय किया हुआ है, बट ये ताउते है और ताउते का जो नाम है वो लिजर्ड के नाम पे है, ठीक है। वहां पे म्यांमार ने इसका, इसको नेम दिया है ताउते को वेस्टर्न कोस्ट में। और अरेबियन सी में आजकल देखिए साइक्लोन्स की जो आ, आपके नंबर है ना वो बढ़ता जा रहा है अरेबियन सी में। चलिए वो हम कभी और बात करेंगे, अभी तो हम इस वाले आ, आपके क्लाइमेटिक रीजन पे फोकस करते हैं।
अब यहाँ देखते हैं, देखिए जो क्लाइमेट है ये आपका चाइना टाइप, इसमें क्या होता है। ये देखिए सबसे मेन बात है यहाँ पे वार्म मॉइस्ट समर्स होती हैं, ठीक है। मॉइस्ट का मतलब क्या कि जी आपका मॉइस्चर होगा और यहाँ पे, अ, रेन होगी। समर्स में क्या होगा, समर्स में रेन होगी। कूल एंड ड्राई विंटर, आपकी विंटर कैसी ठंडी होंगी, ड्राई होंगी, कोई मॉइस्चर नहीं होगा, कोई रेन नहीं होगी। तो ये याद रखना। बस एक, एक एक्सेप्शन है इसमें कि जो विंटर्स हैं वो आपके नेटल टाइप में क्या होती है, थोड़ी सी मॉइस्ट हो जाती है, कभी-कभी रेन मिल जाती है। और नेटल टाइप में रेन भी किस लिए मिलती है, क्योंकि नेटल टाइप आप कहाँ आ जाते हैं, मैरीटाइम इन्फ्लुएंस आ जाता है उनमें थोड़ा सा। द मीन मंथली टेम्परेचर जो आपका वेरी करता है 4 से 25 डिग्री सेल्सियस, और ये strongly modified by maritime influence, क्योंकि ईस्टर्न मार्जिन पे मिलते हैं, ठीक है, मैरीटाइम इन्फ्लुएंस से ये मॉडिफाई आपका हो जाती है। Occasionally the penetration of the cold air, यहाँ पे जो कोल्ड एयर की पेनिट्रेशन होती है फ्रॉम द कॉन्टिनेंटल इंटीरियर्स, वो जो ये टेम्परेचर होते हैं इन रीजन्स के, देखिए कभी आपका पोलर वॉर्टेक्स यानी कि पोलर एरिया से कोल्ड, अ, एयर आ गई ऊपर से नीचे की तरफ इन एरियाज में आ गई, तो वो आपका जो टेम्परेचर है ना वो क्लोज टू फ्रीजिंग पॉइंट आया था इन एरियाज का। अब यहाँ पे जो फो-, अ, आपके फ्रॉस्ट होते हैं, फ्रॉस्ट में क्या होता है, आपकी जो, आ, पानी होता है जम जाता है, जमीन में जम जाती है, वो यहाँ पे बहुत कम होते हैं, रेयर होते हैं, और ओकेजनली क-, कहाँ पे होते हैं, कोल्डर इंटीरियर्स में, ठीक है। तो फ्रॉस्ट का कोई यहाँ पे लेना देना है नहीं। तो rainfall is more than moderate, और ये क्या है रेनफॉल 60 से 150 सेंटीमीटर है, अच्छी ठीक ठाक रेनफॉल है, एडिक्वेट होती है एग्रीकल्चरल पर्पसेस के लिए। और यहाँ पे बहुत सारी क्रॉप्स, देखिए इतनी रेनफॉल है तो बहुत सारी क्रॉप्स को ये सपोर्ट करता है। यहाँ पे areas with, uh, experience this climate वो आपके बहुत ज्यादा डेंसली पॉपुलेटेड होते हैं और, uh, फेयरली यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होता है रेनफॉल का थ्रू आउट द ईयर। याद रखना through out the year rainfall का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। म-, हमारे जो मानसून क्लाइमेट था उसमें क्या था, उसमें जो 4 महीने भाई, अ, अराउंड 85-90% की जो रेनफॉल होती है पूरे साल की, वो 4 महीने में होती है मानसून के टाइम पे। लेकिन यहाँ पे यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है रेनफॉल का through out the year. Friends मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ, देखिए ये सारी चीजें तो मैं आपको डिटेल में पढ़ा रहा हूँ, बट जो आपके, अ, ज्यादातर आपके प्री में आती हैं, जैसे ये वाला पॉइंट पूछ लेंगे, हाँ जी समर्स में क्या है, वार्म मॉइस्ट समर है, अगर यहाँ डाल दिया वार्म ड्राई समर है, कूल, कूल यहाँ पे ड्राई की जगह डाल देंगे मॉइस्ट विंटर है, ठीक है। आपको स्टेटमेंट दे देंगे बताइए, और ये, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स आपकी, अ, चाइना टाइप के क्लाइमेट की ऊपर डाल क्वेश्चन में डाल देंगे कि सिलेक्ट कीजिए कौन कौन सी जो कैरेक्टरिस्टिक्स, अ, गिवन बिलो हैं वो आपकी चाइना टाइप के क्लाइमेट की है, और यहाँ पे डाल दिया वार्म ड्राई समर्स और यहाँ डाल दिया cool moist, cool moist winters, तो गलत हो गया फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद डाल दिया कि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल रहती है थ्रू आउट द ईयर, तो सही है। तो ये ऐसे क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से उठ के, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये थोड़ा सा क्लाइमेट और पढ़ लेते हैं। देखिए कन्वेक्श-, कन्वेक्शनल जो सोर्सेज होते हैं, कन्वेक्शन आपको पता है सन आपके, अ, लैंड को हीट करता है ऊपर से, फिर जो वार्म एयर होती है वो ऊपर की तरफ, अ, राइज करती है थ्रू कन्वेक्शन, अ, क्लाउड्स बनते हैं, रेनफॉल आती है। तो वो यहाँ रेनफॉल वैसी आती है, ओरोग्राफिक रेनफॉल, ठीक है, जहाँ पे माउंटेन्स होंगी तो वहाँ पे, अ, माउंटेन्स की वजह से भी रेनफॉल जो होती है ओरोग्राफिक होती है समर्स में। और डिप्रेशन आती है यहाँ पे, अ, डिप्रेशन में, अ, क्या आते हैं, प्रोलॉन्ग शॉवर्स आते हैं विंटर्स में। विंटर्स में कौन से आपके, अ, अ, कुछ ट्रॉपिक में, अ, ट्रॉपिकल साइक्लोन भी आते हैं और आपके, अ, टेम्परेट साइक्लोन ज्यादा यहाँ पे, अ, देखने के लिए मिलते हैं। In summers region are under the influence of moist maritime air flow from the sub tropical anti cyclonic cells. देखिए आगे जी एंटी साइक्लोन्स भी यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। और मैंने आपको बताया था कि लोकल स्टॉर्म्स यानी कि जो हमारे पास साइक्लोन्स होते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन, टाइफून, हरिकेन्स, ये भी मैंने आपको फिगर में दिखाया था, ये भी यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं फ्रेंड्स। अब हम पढ़ते हैं तीनों का, देखिए चाइना टाइप पढ़ा था हमने, एक गल्फ टाइप क्लाइमेट था, एक नेटल टाइप क्लाइमेट था, तो तीनों को अलग अलग पढ़ते हैं, अलग अलग कभी कई बार पूछ लिया तो क्या करेंगे, ठीक है। समर्स में अब चाइना टाइप क्लाइमेट समर्स में कैसा होता है, बहुत ज्यादा हीटिंग होती है इंटीरियर्स में, जैसे कि वहां पे तिब्बत है, डेजर्ट रीजन है वो आपका, यहाँ पे एक लो प्रेशर का रीजन सेटअप हो जाता है। देखिए बहुत ज्यादा हीटिंग होगी तो आपकी जो वार्म एयर होगी वो ऊपर जाएगी, ठीक है, तो उस लैंड पे जो एयर होगी वहां से खाली हो जाएगी क्योंकि वो ऊपर चली गई, तो इसलिए वहां पे लो प्रेशर बन जाता है। जो पास वाले एरियाज होते हैं वहां से रश करती है एयर उस जो वॉइड को जहां पे एयर नहीं है उसको फिल करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे in summers attracting tropical Pacific air stream, और आपकी जो विंड ब्लो करती है वो आपके हाई प्रेशर से आपका लो प्रेशर पे ब्लो करती है, तो यहाँ पे लो प्रेशर बन गया इंटेंस हीटिंग की वजह से समर्स में, तो पैसिफिक एयर स्ट्रीम यहाँ पे अट्रैक्ट होती है, हाई प्रेशर से भागती हुई आती है, और इस वजह से इसको साउथ ईस्ट मानसून हम कहते हैं। ये साउथ और ईस्ट वाले रीजन से आपकी आती है। Monsoon does not burst as sudden nor pour as heavily as in India. देखिए जो मानसून इंडिया में एकदम से सडन बर्स्ट होता है उसका, और हैवीली टोरेंशियल हैवी रेनफॉल्स होती हैं, बट ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं है। तो यहाँ पे आपकी नॉर्मल रेनफॉल होती है, ना तो एकदम सडन बर्स्ट होता है, धीरे धीरे आता है और धीरे धीरे बारिश होती है, हैवी कोई रेनफॉल नहीं होती। टाइफून आपके, टाइफून्स जो आपके आते हैं लोकल आपके जो साइक्लोन्स हैं, यहाँ पे नाम दिया हुआ है, जुलाई टू सितंबर में आते हैं। अब यहाँ पे विंटर्स में देखिए, विंटर्स में क्या होता है, विंटर्स में यहाँ पे इंटेंस प्रेशर होता है over Siberia and the continental polar air है जो यहाँ पे <clears throat> देखिए साइबेर, साइबेरिया में काफी ज्यादा प्रेशर हो जाता है, इंटेंस यानी कि हाई प्रेशर हो गया, and continental polar air streams flow outward as north west monsoon. समझ में आ रहा है फ्रेंड्स आपके, ये साइबेरिया वाला रीजन है, तो कहाँ जाएगा ऐसे आपका ऐसे जाएगा, विंड्स ऐसे ब्लो करेंगी। पहले कैसे आ रही थी, पहले विंड्स ऐसे आ रही थी, ये वाला कौन सा है, ये जो विंड्स आ रही है आपकी साउथ ईस्ट मानसून हो गया, अब वो रिट्रीट कर रहा है, और कहाँ से हाई प्रेशर अब विंटर्स में कॉन्टिनेंट पे बन गया है, ठीक है, क्योंकि कोल्ड हो गया है आपका लैंड, तो अब ऐसे जा रही है, कैसी विंड की डायरेक्शन कैसी हो गई है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन हो गया विंड्स की, ये रिट्रीटिंग मानसून वाला कंडीशन हो गया। देयर इज लिटिल रेन, तो यहाँ पे थोड़ी सी कोल्ड और वेरी ड्राई होता है, क्योंकि अब जब लैंड से, लैंड पे हाई प्रेशर है, वहां से आपका विंड ब्लो करेगी तो मॉइस्चर तो होगा नहीं। जो पहले जो साउथ ईस्ट वाली जो विंड आ रही थी यहाँ पे, देखिए साउथ ईस्ट मानसून वाली जो विंड आ रही थी वो आपके ओशन से आ रही थी लैंड की तरफ, क्योंकि लैंड पे लो प्रेशर था, ओशन पे हाई प्रेशर हो गया है। और ये मैंने आपको बताया differential heating of land and वो होता है, क्या बोलते हैं, ओशन होता है, क्योंकि लैंड आपका जल्दी गर्म होता है, जल्दी गर्म होगा तो लो प्रेशर लैंड पे जल्दी क्रिएट होगा समर्स में, और ओशन पे लेट होगा। और विंटर्स की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो आपका हाई प्रेशर है वो लैंड पे जल्दी होगा, क्योंकि लैंड जल्दी कूल होता है ओशन से भी, ठीक है। तो यहाँ पे जो अनदर क्लाइमेटिक फीचर है जो चाइना टाइप से एसोसिएटेड है वो क्या है आपका जो क्लाइमेट होता है सदर्न चाइना में वो आपका अकरेंस ऑफ टाइफून्स, तो वो उससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। मैंने आपको वो आपको पूरा फिगर में दिखाया है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक बार ध्यान दीजिए, मैं आपको क्या बता रहा हूँ। देखिए जो ये वाला आपका यहाँ ये रीजन है ना, ये रीजन है, ठीक है, ये यहाँ मानसून वाला इफेक्ट होता है ना। अब देखिए यहाँ क्या होता है, यहाँ पे आपका समर्स में क्या हो गया, लैंड पे लो प्रेशर हो गया। अब जो आपको यहाँ पे क्या जाएगी, जो विंड्स जाएंगी वो कैसे जाएंगी, वो ऐसे जाएंगी, ठीक है, ये साउथ ईस्ट की डायरेक्शन से विंड्स आएंगी। कैसे आएंगी, साउथ ईस्ट की डायरेक्शन से विंड आएंगी। ये देखिए ये वाला ओशन क्या है आपका, पैसिफिक ओशन है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट हो जाता है, इस वाले पोर्शन में आपका लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है चाइना के ऊपर। तो यहाँ क्या होता है, ये आपकी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ क्या भागती है, विंड्स भागती हैं, और इसको बोलते हैं साउथ ईस्ट मानसून। बाद में विंटर्स में यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, तो हाई प्रेशर से आपकी, और यहाँ पे आपका लो प्रेशर आ जाएगा विंटर्स में, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड भागेंगी, और कौन सी डायरेक्शन होगी, नॉर्थ ईस्ट की तरफ से होगी। तो समझ गए आप चाइना का जो मानसून टाइप का क्लाइमेट होता है। लेकिन याद रखना कि इंडिया में जो हैवी डाउनपोर होता है मानसून में, वैसा यहाँ नहीं होता है, ना ही यहाँ सडनली बर्स्ट होता है मानसून। ये देखिए सडनली बर्स्ट वगैरह ये हमसे पढ़ेंगे इंडियन मानसून, तो मैं आपको सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा। फ्रेंड्स जब हम गल्फ टाइप ऑफ क्लाइमेट पढ़ रहे हैं साउथ ईस्टर्न यूएसए में, अभी देखा मैंने आपको वहाँ पे कहाँ पे कौन से एरिया में ऐसा मिलता है जो कि बॉर्डर करता है आपके गल्फ ऑफ मैक्सिको, पता है ना आपको गल्फ ऑफ मैक्सिको कौन सा है, चलिए मैं दिखा दूंगा। यहाँ पे कॉन्टिनेंटल जो हीटिंग होती है समर्स में वो इंड्यूस कर देती है inflow of air from the cooler Atlantic Ocean, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे लो प्रेशर हो जाता होगा समर्स में और अटलांटिक ओशन से आपकी विंड भागती होगी लो प्रेशर की तरफ। मानसूनल कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे कम है, याद रखना। आपने चाइना टाइप ऑफ जो क्लाइमेट पढ़ा था वहाँ पे मानसूनल कैरेक्टरिस्टिक्स थी, आपके पूरा मानसून वाला क्लाइमेट था, ठीक है, लेकिन उतना तो इंटेंस नहीं था जितना इंडिया में होता है, बट मानसून वाला क्लाइमेट था। लेकिन गल्फ टाइप में याद रखना, गल्फ टाइप में पूछने लग जाए कि भाई ये गल्फ टाइप की भी क्या मानसूनल कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, गल्फ टाइप में भी क्या मानसून होता है like China type of climate, नहीं, बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पे देखिए क्यों मानसून में क्या होना चाहिए, कंप्लीट कंप्लीट रिवर्सल होना चाहिए विंड्स का, क्या होना चाहिए, और यहाँ पे कंप्लीट रिवर्सल नहीं है विंड्स का, no complete seasonal wind reversal नहीं है। और देखिए कंप्लीट सीजनल विंड रिवर्सल क्या होता है, मैंने आपको बताया था पहले जो वहां पे चाइना टाइप में विंड जा रही थी वो आपकी जा रही थी आपकी साउथ ईस्ट से, ठीक है, और वापस आ रही थी, फिर आपकी जो विंड्स रिट्रीट कर रही थी आपकी विंटर्स में वो आ रही थी आपकी नॉर्थ ईस्ट से। तो यहां से जो मानसून गया है इस वाला, ये वाला, उसके बाद जो विंड्स आपकी रिट्रीट कर रही है, देखिए ये, और फिर विंड्स कहां से आ रही है, ये कंप्लीट रिवर्सल हो गया है ना, जिस डायरेक्शन से विंड जा रही है उसी डायरेक्शन में बाद में विंड आ रही है, इसको बोलते हैं कंप्लीट रिवर्सल। यहाँ पे आपको गल्फ टाइप ऑफ क्लाइमेट में ऐसा देखने के लिए नहीं मिलता है, तो मानसूनल जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो यहाँ पे नहीं है, लेस इंटेंस है कंपेयर करेंगे अगर हम चाइना टाइप से तो। और देखिए मैंने आपको दिखाया भी था हरिकेन्स जो है यहाँ पे वो अकर करते हैं आपके कब, September October and amount of rain is increased. ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाला आपका जो गल्फ ऑफ मैक्सिको मैंने बताया था, ये वाला आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको रीजन है, इसलिए इसको जो यहाँ पे क्लाइमेट मिलता है इसको क्या बोलते हैं हम, इसको आपका गल्फ टाइप क्लाइमेट बोलते हैं। और मानसूनल नहीं होता है, और कई बार क्या होता है समर्स में यहाँ पे हीट हो जाता है तो यहाँ से विंड जाती है यहाँ पे और थोड़े बहुत रेन वगैरह करा देती है। और मैंने आपको पहले भी फिगर में दिखाया था, एक बार फिगर में देख लीजिएगा, हरिकेन्स आपके सितंबर और अक्टूबर में आते हैं और तब उस टाइम पे आपके रेनफॉल जो है वो इंक्रीज हो जाती है। अब हम बात करेंगे आपके नेटल टाइप क्लाइमेट की। देखिए नेटल टाइप क्लाइमेट मैंने आपको दिखाया, ऑस्ट्रेलिया में आपके न्यू साउथ वेल्स में मिलता है, नेटल में आपका साउथ अफ्रीका में मिलता है, और आपका पराना, पैराग्वे, यूराग्वे बेसिन में आपका कहाँ मिलता है, साउथ अमेरिका में मिलता है। ये सारा चीज मैं आपको फिगर में दिखा चुका हूँ। नेटल टाइप जो क्लाइमेट है वो आपका डिफरेंट है। देखिए जो टेम्परेट मानसून क्लाइमेट था आपका चाइना टाइप का, उससे भी डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पे जो रेनफॉल रिसीव होती है वो किसकी वजह से होती है। देखो चाइना में जो चाइना टाइप क्लाइमेट था वहां जो रेनफॉल हो रही थी मानसून की वजह से हो रही थी, है ना। और जो आपका गल्फ टाइप ऑफ क्लाइमेट है वहां जो रेनफॉल हो रही है वो आपके हुरिकेन्स की वजह से हो रही है। अब जो यहाँ पे नेटल टाइप ऑफ क्लाइमेट में यहाँ पे जो रेनफॉल हो रही है वो ऑन शोर ट्रेड विंड्स की वजह से हो रही है। पूरे साल में, पूरे के पूरे साल यहाँ पे ऑन शोर ट्रेड विंड्स आती हैं, ठीक है। वो मॉइस्चर लेके आती है आपका कहाँ से, ओशन से, और यहाँ पे बारिश कराती है कोस्टल एरिया से पहुंचने के बाद। यहाँ देखिए एक बार इस फिगर में देखिए कि ऑन शोर ट्रेड विंड्स आती है। देखिए ये विंड्स कैसे आ रही हैं, ऑन शोर ट्रेड विंड्स आपकी यहाँ पे आती हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स जो ये आपके साउथ ईस्ट यहाँ पे ट्रेड विंड्स होती हैं, ये आपके bring about a more even distribution rainfall throughout the year, यहाँ पे आपकी रेनफॉल आपको मिलती है। और जो नैरोनेस है यहाँ पे आपकी साउदर्न हेमिस्फीयर में जो नैरोनेस होती है कॉन्टिनेंट्स की and dominance of maritime influence, वो यहाँ पे मानसूनल जो एलिमेंट है उसको बिल्कुल एलिमिनेट कर देता है। देखिए जो गल्फ टाइप में उसमें हल्का सा मानसूनल एलिमेंट रहता है, लेकिन नेटल टाइप ऑफ क्लाइमेट में बिल्कुल भी नहीं रहता है मानसूनल आपका एलिमेंट, क्योंकि सदर्न हेमिस्फीयर से मैंने आपको बताया जो आपकी जो लैंड है वो बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव नहीं है, नैरोनेस है आपके कॉन्टिनेंट्स में, तो जो क्लाइमेट होता है उस नैरोनेस में बहुत ज्यादा मतलब अंदर नहीं है, thousands of kilometres land stretch नहीं करता है, miles of thousands of miles नहीं करता स्ट्रेच, उसकी वजह से आपका जो वहाँ इन्फ्लुएंस होता है वो कोस्टल इन्फ्लुएंस होता है, मैरीटाइम इन्फ्लुएंस होता है, वो डोमिनेट करता है वहाँ पे सदर्न रीजन में, तो मानसूनल एलिमेंट बिल्कुल खत्म हो जाता है। यहाँ पे कुछ वायलेंट लोकल स्टॉर्म्स आते हैं। देखिए मैंने आपको फिगर में भी दिखाया था, सदर्ली बस्टर्स जो आते हैं आपके, ये वायलेंट कोल्ड कोल्ड विंड है जो कि आपके कोस्ट के अलोंग, जो न्यू साउथ वेल्स है उसके कोस्ट के अलोंग आपका होता है, ठीक है। मैंने आपको फिगर में जो आपको क्लाइमेट वाला फिगर दिखा रहा था वहां पे आपको दिखा दिया था, ठीक है। ये आपका मिलेगा ऑस्ट्रेलिया में जो था नेटल टाइप ऑफ क्लाइमेट, वहां पे तो एकदम से टेम्परेचर गिर जाता है आपका, एंड ये आपका स्प्रिंग्स और समर्स में आपका आता है। चलिए दो और थे आपके जो आपके साउदर्ली आपके जो लोकल स्टॉर्म्स थे, एक था पेम्पेरो, ये पेम्पेरो आता है आपका साउथ अमेरिका में और ब्राजील के जो एरिया दिखाया था मैंने अर्जेंटीना और यूराग्वे में। तो ये कोल्ड विंड जो होती है आपकी अर्जेंटीना यूराग्वे में, ये accompanied by thunder and lightning besides the rain and dust. तो ये आपका एक लोकल स्टॉर्म कह लो, थंडर स्टॉर्म कह लो, लाइटनिंग भी है, थंडर भी है, रेन भी है, डस्ट भी है। उसके बाद बर्ज विंड जो आती है आपके नेटल में, जहां साउथ अफ्रीका में वहां पे आती है। हॉट ड्राई विंड होती है आपकी साउथ ईस्टर्न अफ्रीका में, और ये comparable to Chinook and brings unpleasantly high temperatures ले आती है, ऑप्रेसिव वेदर, बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर हो जाता है, तो इस वजह से इसको ऑप्रेसिव वेदर बोलते हैं। चाइना टाइप टेम्परेट मानसूनल है बिल्कुल, गल्फ टाइप ये आपका थोड़ा सा मानसूनल है, एंड नेटाल टाइप यहाँ पे मैरीटाइम इन्फ्लुएंस है पूरा की पूरा, बिल्कुल कुछ मानसून से इसका लेना देना नहीं है। उसके बाद चलिए अब हम अब इसमें क्लाइमेट देखेंगे।
यहाँ पे क्लाइमेट देख लिया हमने सारा, वेजिटेशन देखते हैं। देखिए जो वेजिटेशन है ना, ये थोड़ा आप देख लीजिएगा, ये यहाँ पे देखिए पढ़ना ही है आपको क्या है, इसमें कुछ इतना एक्सप्लेन करने वाला तो है नहीं, वहाँ क्लाइमेट में थोड़ा सा एक्सप्लेन करने वाला होता है वो मैं कर देता हूँ। बहुत लग्जूरियंट वेजिटेशन होती है आपको, यहाँ पे ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट और एवरग्रीन ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट और डेसिडुअस ट्रीज मिलते हैं, हार्डवुड होती है जिनकी, ठीक है। हाईलैंड्स पे अगर आप थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, हाईलैंड्स की तरफ बात करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी स्पीसीज कॉनिफर्स की, जैसे कि आपके पाइन हो गए, साइप्रेसेस हो गए, जो कि सॉफ्टवुड के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं आपके, वो भी मिलता है यहाँ पे हाईलैंड्स पे, थोड़ा सा ऊपर जाते हैं तो, ठीक है। Perennial plant growth is not checked by either a dry season और अ कोल्ड सीजन। देखिए पेरिनियल क्या होता है, पेरिनियल आपने रिवर्स सुना होगा, जो कि आपके बारह महीने थ्रू आउट द ईयर आपकी रिवर्स बहती रहती है, जिनमें पानी रहता है थ्रू आउट द ईयर, उनको पेरिनियल रिवर्स बोलते हैं। ऐसे ही पेरिनियल प्लांट ग्रोथ, क्या थ्रू आउट द ईयर आपका प्लांट की ग्रोथ होती रहती है, चाहे वो आपका ड्राई सीजन हो और कोल्ड सीजन हो। अच्छा, ये एक खास बात है यहाँ पे। फॉरेस्ट जो है चाइना के, साउथर्न जापान के, सदर्न जापान के, यहाँ पे एक इकोनॉमिक वैल्यूएबल कौन सा मिलता है, ट्री मिलता है आपकी, ओक मिलती है, कैम्फर मिलता है, तो ये कॉमर्शियल वैल्यू अच्छी होती है इसकी। सद, अगर साउथ ईस्ट ब्राजील की बात करें, पैराग्वे की बात करें, नॉर्थ ईस्टर्न अर्जेंटीना की बात करें, तो यहाँ पे आपका पराना पाइन एक ट्री होता है और एक ये क्यू बारको एक होता है जिसको एक्स ब्रेकर बोलते हैं, बहुत ज्यादा हार्डवुड होती है और ये हमारे पास टैनिंग के लिए यूज की जाती है वाली वुड, ठीक है। और अगर हम वेजिटेशन की बात करें तो ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में आपके यूकलिप्टस फॉरेस्ट मिलते हैं, नेटल में आपका जो है पाम ट्रीज वहां पे आपके होते हैं, गल्फ जो स्टेट है यूएसए की, यहाँ पे लो लैंड डेसिडुअस फॉरेस्ट भी आपको मिलते हैं फ्रेंड्स। अगर यहाँ पे आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट की आपकी बात करेंगे तो इस रीजन में है और ये आपके कुछ मेजर क्रॉपिंग पैटर्न्स है। देखिए साउथ ईस्टर्न चाइना में आपका क्या मिलेगा, यहाँ पे आपके राइस ट्री, मलबरीज यानी कि सेरिकल्चर। ये देखिए आपकी सेरिकल्चर क्या होता है मुझे बताइए फ्रेंड्स, ये जो आपका सेरिकल्चर होता है, देखिए जो ये क्या करते हैं, हम कल्टीवेट करते हैं सिल्क वॉर्म्स को, और जो हमारी सिल्क वॉर्म्स होती है उसके अंदर से फिर हम क्या निकालते हैं, सिल्क निकालते हैं। और आपकी जो सिल्क होती है ना वो भी चार टाइप की होती है, मलबरी होती है, एक मूगा होती है और सिल्क, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए मुझे, मैं आपको एक काम देता हूँ, मुझे कमेंट में ये बताइए कि जो सिल्क है वो हमारे कितने टाइप की है और वो सारे सारे टाइप मुझे कमेंट में उनके नाम लिख के बताइए, ठीक है। सिल्क जो होती है हमारे कितने टाइप की है और सारे टाइप के नाम लिख के मुझे आप कमेंट में बताइए। अब यहाँ देखिए साउथ ईस्टर्न जो यूएसए है, यहाँ पे आपको कल्टीवेशन मिलेगी मेज की, कॉटन बेल्ट है यहाँ पे, ठीक है, कॉर्न मिल जाएगा, फ्रूट टबैको यहाँ पे भी बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। नेटाल साउथ अफ्रीका में शुगर केन, देखिए आपको पता होगा कि शुगर केन की प्लांटेशन के लिए बहुत सारे यहाँ पे हिस्ट्री में पढ़ते हैं तो बहुत सारे लोग यहाँ से चले गए थे, इंडेंचर्ड लेबर्स जिनको बोलते हैं। और उसके बाद सदर्न अमेरिका में क्या है आपका कॉफी और मेज और यहाँ पे डेयरी आपकी होती है, कैटल्स होते हैं वहाँ पे, मिल्क प्रोडक्ट्स वगैरह, डेयरिंग फार्मिंग कह सकते हैं उसे। फ्रेंड्स अब यहाँ पे हम पढ़ेंगे आपका आज का तीसरा क्लाइमेट जो कि ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट। देखिए ये भी आपका टेम्परेट रीजन्स में मिलेगा, तो आपको पता है ब्रिटेन भी आपके टेम्परेट रीजन्स में है।
और ये आपका ब्रिटेन में ऐसा मिलता है, तो जहां जहां ऐसा क्लाइमेट मिलता है वो सबको हम ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट बोलते हैं। कूल टेम्परेच, ठंडा, यानी कि अब ये हमने थोड़ी देर पहले जो पढ़ा था चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट पढ़ा था, वो वार्म टेम्परेट पढ़ा था। अभी हम पढ़ रहे हैं कूल टेम्परेट, जहां पे टेम्परेट रीजन में आपको ठंडा क्लाइमेट मिलेगा। और जो वार्म टेम्परेट था वो आपका ईस्टर्न मार्जिन पे था, और जो कूल टेम्परेट रीजन है आपका वेस्टर्न मार्जिन पे है। Under the permanent influence of westerlies और अराउंड द ईयर. देखिए टेम्परेट रीजन की बात कर रहे हैं हम और वेस्टर्न मार्जिन की बात कर रहे हैं। टेम्परेट रीजन में आपकी पूरे साल क्या होता है, आपकी वेस्टर्लीज फ्लो करती रहती है, यानी कि वेस्टर्लीज आपकी ऑनशोर होती है वेस्टर्न मार्जिन पे टेम्परेट रीजन में। तो यहाँ पे परमानेंट इन्फ्लुएंस ऑफ वेस्टर्लीज मिलेगा आपको ऑल राउंड द ईयर, ठीक है। फ्रंटल साइक्लोनिक एक्टिविटी मिलेगी, यानी कि टेम्परेट साइक्लोन्स यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। ये आपका ब्रिटेन में ऐसा क्लाइमेट मिलता है, तो इसलिए इसको ब्रिटिश टाइप नाम दे दिया है। नॉर्थ वेस्टर्न यूरोपियन जो मैरीटाइम क्लाइमेट है ये आपका ग्रेटर ओशनिक इन्फ्लुएंस की वजह से है, ठीक है। उसके बाद मैरीटाइम, इसको हम क्या बोलते हैं, north west European maritime climate भी इसको बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे इन्फ्लुएंस जो होता है ओशन का वो भी ज्यादा होता है। टेंडेंसी है अगर जब ऑटम और विंटर की तरफ हम जाते हैं तो आपको रेनफॉल जो मिलती है वो मैक्सिमम देखने के लिए मिलती है, ठीक है। विंटर में हमें इन रीजन्स में लाइट स्नोफॉल भी देखने के लिए मिलेगी। पोर्ट्स आर नेवर फ्रोजन, यहाँ पे पोर्ट्स कभी फ्रोज नहीं होते हैं, बट कोल्ड नाइट्स पे आपके जम जाती हैं चीजें, फ्रॉस्ट अकर होते हैं। सीजन्स डिस्टिंक्ट होते हैं and the climate is very favourable for maximum human output. बहुत ना तो बहुत ज्यादा गर्म होगा ना बहुत ज्यादा ठंडा होगा, तो ह्यूमन जो आउटपुट है तो उसका बहुत ज्यादा होगा, क्योंकि वो टायर्डनेस उसे कम फील होगी। देखिए फ्रेंड्स, ये वाला जो आपका यहाँ क्लाइमेट मिल रहा है, ये देखिए न्यूजीलैंड में आपका मिल रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे मिल रहा है आपका, फिर यहाँ पे सदर्न चिली में आपका मिल रहा है, ये जो क्लाइमेट है आपका ये भी यहाँ मिल रहा है, कनाडा, वैंकूवर, ये आपका ये वाला क्लाइमेट मिलता है यहाँ पे। फिर ये जो आपका क्लाइमेट मिल रहा है पूरा ब्रिटिश टाइप का क्लाइमेट है, लंदन वगैरह यहाँ पे है, तो ये क्लाइमेट आपको यहाँ देखने के लिए मिलता है, ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट। और देख लीजिए ये आपका कौन से वेस्टर्न मार्जिन पे मिल रहा है, देखिए वेस्टर्न मार्जिन पे मिल रहा है टेम्परेट रीजन्स के, तो यहाँ पे आपकी वेस्टर्लीज हमेशा थ्रू आउट द ईयर कौन सी वो आती है, यहाँ पे विंड्स आती हैं, वेस्टर्लीज रहती हैं, और ये वेस्टर्लीज विंड्स यहाँ पे ऑनशोर होती हैं और यहाँ पे क्या करेंगे, मॉइस्चर लेके आती हैं आपके ओशन से और यहाँ पे आपका बारिश कराएंगी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब आगे चलते हैं। ये जो क्लाइमेट है आपका सबसे ज्यादा देखने के लिए कहाँ मिलता है, ये आपका मोस्ट प्रोनाउंस है in and around Britain, Britain के जो आसपास वाले रीजन है। यूरोप में ये आपका कम से कम इनलैंड जाता है, कॉन्टिनेंट के अंदर तक जाता है 2000 किलोमीटर तक। क्लाइमेटिक जो बेल्ट है वो आपकी कहाँ तक स्ट्रेच करती है, यहाँ देख लीजिए, नॉर्थ वेस्ट यूरोप से चलती है ये, नदर्न एंड वेस्टर्न फ्रांस में, Belgium, Netherland, Denmark, western Norway और ये आपका वेस्टर्न लाइबेरिया तक, आइबेरिया तक जाती है, ठीक है। Oceanic influence on both the temperature and precipitation, तो ओशनिक इन्फ्लुएंस होता है, इस वजह से north western European maritime climate बोलते हैं। नॉर्थ अमेरिका में देखिए जो रॉकीज है ना वो प्रिवेंट कर देती है ऑनशोर वेस्टर्लीज को फ्रॉम पेनिट्रेटिंग फार इनलैंड, तो जो क्लाइमेट होता है ना वो कन्फाइंड होता है to the coastland of British Columbia, ठीक है। ये भी दिखा दूंगा, ये वाला मैं आपको दिखाता हूँ अभी। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, रॉकीज हमारी कहाँ होती है, ये आपकी यहाँ पे आपकी रॉकीज हैं, ठीक है। क्या है ये, यहाँ पे हमारी आपकी रॉकीज है, पूरी अच्छी माउंटेन चेन है। तो जब हमारे पास वेस्टर्लीज यहाँ आती हैं, ठीक है, तो ये जो रॉकीज है यहाँ पे, ये जो माउंटेन चेन है ये इन वेस्टर्लीज को ब्लॉक कर देती हैं और ये इसके ईस्ट साइड, ठीक है, तो यहाँ पे ही ये बारिश हो जाती है, बस ओरोग्राफिक रेनफॉल इतने ही एरिया में हो जाती है ब्रिटिश कोलंबिया वाले रीजन में। और उसके आगे ये जो रॉकीज हैं यहाँ पे, उसके आगे ये विंड्स को जो हमारे पास यहाँ पे वेस्टर्ली विंड्स आती हैं उनको नहीं जाने देती हैं, और ऐसा जो क्लाइमेट मिलता है वो सिर्फ आपका इसी रीजन में मिलता है, क्योंकि वेस्टर्लीज जो होती हैं आपकी वो, आ, ये वेस्टर्लीज आपकी आगे नहीं जा पाती हैं, रॉकीज इनको यहीं पे रोक देती हैं, यहीं पे रेनफॉल हो जाती है, ओरोग्राफिक रेनफॉल। और जो रेन शेडो रीजन होता है आगे रॉकीज के वेस्टर्लीज के, वो, वहां पे बारिश नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है फ्रेंड्स आपका, ये यहाँ पे मैं आपको बता चुका हूँ, ये वाला एक्सप्लेन किया अभी अभी। सदर्न हेमिस्फीयर में क्या है आपका जो क्लाइमेट है वो एक्सपीरियंस होता है आपका सदर्न चिली, तस्मानिया और आपके बहुत सारे पार्ट्स हैं न्यूजीलैंड के, ये मैंने आपको आ, दिखा चुका हूँ आपके अभी इसमें। देखिए तस्मानिया, न्यूजीलैंड, ये सारे मैं आप यहाँ पे आपका होता है, तो ये तो आपने देख लिया। उसके बाद चलिए अब हमारा क्लाइमेट जो है, या देखिए अगर हम अभी क्लाइमेट की बात करते हैं, ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट की बात करते हैं, तो मॉडरेटली, ये याद रखना, मॉडरेटली वार्म समर्स होती हैं। समर्स कैसी होती हैं? मॉडरेट वार्म समर्स होती हैं एंड फेयरली माइल्ड विंटर्स होते हैं। तो इसलिए कहते हैं देखिए समर्स बहुत ज़्यादा हॉट नहीं है, विंटर्स बहुत ज़्यादा कोल्ड नहीं है, इसीलिए यहाँ पे मैक्सिमम ह्यूमन आउटपुट आता है, क्योंकि यहाँ पे जो इंसान है उसको ना ज़्यादा ठंड लगी ना ज़्यादा गर्मी लगी, टायर्ड नहीं होगा तो अच्छा आउटपुट आएगा, अच्छे से काम करेगा। Rainfall occurs throughout the year with winter maxima, यानी कि विंटर्स में ज़्यादा रेनफॉल होती है। ब्रिटेन में आपने देखा होगा कि जो लोग होते हैं ना वो अपने हाथ में वो एक लॉन्ग कोट पहन के रखेंगे और एक अम्ब्रेला होती है उनके हाथ में, कि वहां पे जो आपका जो क्लाइमेट होता है वो कभी भी बारिश आ सकती है, ऐसा कुछ भी हो सकता है। इसलिए जो मीन एनुअल टेम्परेचर्स हैं यहाँ पे कहाँ से कब, ये आपके 5 डिग्री सेल्सियस से लेके 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहते हैं। विंटर्स, विंटर्स जो होती हैं वो आपकी माइल्ड होती हैं, ये भी। This is because of warming effect brought by warm North Atlantic current. ये देखिए अब जब हम नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की बात करते हैं, आपका एक ओशन करंट है फ्रेंड्स। अब यहाँ देखिए ये आपका नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है। यहाँ पे जब ये नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट आपका आगे जाता है, जब हम ओशन करंट पढ़ेंगे तब भी मैं आपको ये समझाऊंगा, बट अभी समझ लीजिए ये नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है, हम अटलांटिक, नॉर्थ अटलांटिक ओशन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ये पूरा एक क्या बनाता है, ये पूरा एक सर्कल टाइप का बनाता है जिसको हम जायर बोलते हैं। अब यहाँ से नॉर्थ इक्वेटोरियल इक्वेटोरियल करंट हमारा चला, आगे जाता है, यहाँ पे देखिए गल्फ ऑफ मैक्सिको में पहुंच के जब वो इस साइड पहुंचता है, न्यूयॉर्क के कोस्ट पे पहुंचता है, तो इसको गल्फ स्ट्रीम कहते हैं। ये क्या है, गल्फ स्ट्रीम क्या है, ये ओशन करंट है। और ये कैसा होता है हमारे पास ओशन करंट, ये आपका ट्रॉपिक्स में वार्म ओशन करंट है। कैसा है, वार्म ओशन करंट है। ये गल्फ स्ट्रीम आगे जाके आपका क्या हो जाता है, आगे जब जाता है ये आपका कूलर एरियाज की तरफ, तो ये देखिए ये वाला ये पूरा वार्म वाटर्स जा रहा है यहाँ पे, गल्फ स्ट्रीम की एक्सटेंशन है नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, और कैसा है, वार्म करंट है, वार्म ओशन करंट है, वार्म वाटर्स जा रहे हैं। और देखिए कहाँ जाता है आपका ये, लंदन के पास। आगे देखिए ये भी आपका कहाँ जाता है, नॉर्वेजियन करंट हो गया आगे। तो ये जो आपको रेड वाले जो करंट दिख रहे हैं यहाँ पे सारे, देखिए रेड वाले जो वाटर करंट है ये पूरा यहाँ पे, यहाँ पे चला गया, ये लंदन के यहाँ पे चला गया। कैसे करंट है ये आपके? ये फ्रेंड्स आपके हॉट करंट है, वार्म करंट है। तो इस वजह से विंटर्स में यहाँ पे पूरा जो कोस्टल एरियाज है आपके, जो ब्रिटेन वगैरह के जो कोस्टल एरियाज है उसमें कैसे रखते हैं, विंटर्स को वार्म रखते हैं, ठीक है। यहाँ देखा ना warming effect of, warming effect brought by warm North Atlantic drift. और आपने यहाँ देखा होगा जो लंदन के पोर्ट्स है और जो यहाँ पे, आ, पूरा, आ, नॉर्वे है, ये जो पूरा रीजन है यहाँ पे जो पूरे वार्म, आ, ओशन करंट जा रहे हैं, यहाँ के जो पोर्ट्स हैं वो भी आपके विंटर्स में आइस फ्री रहते हैं। उसका भी यही रीजन है कि जो यहाँ पे वार्म ओशन करंट है, ये जो नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, नॉर्वेजियन करंट है, ये सारे के सारे वार्म ओशन करंट उन पोर्ट्स को विंटर में आइस फ्री करा देते हैं, आइस को मेल्ट कर देते हैं, और इसी वजह से यहाँ पे जो एक क्लाइमेट है ये इतना अच्छा होता है। मेन रीजन इसका याद रखना। और देखिए हमें पता है कि यहाँ पे आपका टेम्परेट रीजन्स है, ठीक है, जो ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट वहाँ पे जो adequate rainfall throughout the year मिलती है वो किसकी वजह से मिलती है, फ्रंटल साइक्लोन्स की वजह से मिलती है, और विंटर में थोड़ी सी रेनफॉल ज्यादा होती है, ठीक है। Western margin have the heaviest rainfall due to westerlies, ये आपको पता है वेस्टर्लीज ऑनशोर विंड होती है, मॉइस्चर लेके आती है ओशन से और यहाँ पे आके बारिश कराती है। Relief can make great differences in actual amount. Relief का मतलब अगर कहीं माउंटेन रेंज आ जाती है, देखिए हमने देखा था ना कि जो हमारी रॉकीज थी आपके नदर्न अमेरिका में, उसकी वजह से आपका बस जो ये क्लाइमेट टाइप है ये कहाँ देखने को मिलता है, बस ब्रिटिश कोलंबिया रीजन में मिलता है, क्योंकि रॉकीज आपके वेस्टर्लीज को आगे जा, जाने से प्रिवेंट कर देती है और रेन शेडो एरिया आ जाता है आपका रॉकीज के बाद, और वहां पे आपकी बारिश नहीं होती है, आपकी रेनफॉल नहीं होती है। तो ये आपका न्यूजीलैंड में भी हम ये आपका रिलीफ फीचर आ जाता है, माउंटेन्स आती हैं, देखते हैं यहाँ पे वेस्टर्न मार्जिन है और आपके subjective to heavy orographic rainfall, where जो ईस्टर्न मार्जिन आपके कैंटरबरी, कैंटबरी प्लेन्स के, देखिए ये आपके यहाँ पे कैंटबरी प्लेन्स है, यहाँ पे आपके क्या है, यहाँ पे आपकी बारिश नहीं होगी क्योंकि रेन शेडो इफेक्ट आ जाता है। आपकी जो विंड्स हैं वो कैसे आ रही है फ्रेंड्स, विंड्स आपकी कैसे आ रही है, विंड्स आपकी ऐसे आ रही है, ठीक है। यहाँ पे आपके देखिए सदर्न एल्प्स दिख रहा है, ये सदर्न एल्प्स, ये आपकी क्या है, ये माउंटेन रेंजेस हैं आपकी, यहाँ पे ये आपकी माउंटेन रेंजेस आ गई। अब जब आपकी विंड्स आ रही है ऐसे, ठीक है, तो जो बारिश होगी पूरी वो इस वाले इलाके में हो जाएगी, इस वाले इलाके में पूरी बारिश हो जाएगी, माउंटेन से पहले हो जाएगी। और जब ये विंड्स माउंटेन को क्रॉस करके कैंटबरी प्लेन्स में इस वाले इलाके में आएंगी तो यहाँ पे कूल और ड्राई विंड्स होंगी, मॉइस्चर होगा नहीं, तो ये रेन शेडो इफेक्ट की वजह से यहाँ पे आपके इस कैंटबरी प्लेन्स को आपकी कम रेनफॉल मिलती है। देखिए आपका कोई भी अगर टेम्परेट रीजन आपको देखेंगे तो यहाँ पे आपको चार सीजन देखने के लिए मिलते हैं डिस्टिंक्ट। पहला होता है विंटर, जहाँ पे आपकी cloudy sky, foggy and misty mornings मिलती हैं। देखिए फॉगी और मिस्टी मॉर्निंग्स आपकी विंटर्स में मिलती हैं क्योंकि काम स्टेबल एयर चाहिए होता है, कोल्ड एयर चाहिए होती है, long winter, long calm stable nights चाहिए होती हैं, और कोई ऐसा स्टेबल कंडीशन ये सारी यहाँ पे मिल जाती हैं फॉग्स वगैरह बनने के लिए। और many rainy days from the passing depression ये भी विंटर्स में आते हैं जो कि आपके टेम्परेट साइक्लोन्स होते हैं। स्प्रिंग में ये ड्राइएस्ट और मोस्ट रिफ्रेशिंग सीजन होता है, जब यहाँ पे पीपल आपके जो डिप्रेसिंग विंटर्स होती है उससे इमर्ज करके आते हैं और बहुत ही खुश दिखाई देते हैं। To see everything becoming green again, सारी चीज ग्रीन हो जाती हैं, और तो इसीलिए यहाँ पे हैप्पीएस्ट सीजन इसको स्प्रिंग को बोला जाता है। समर्स होती हैं वो आपकी लॉन्ग एंड सनी होती हैं। ऑटम देखिए यहाँ पे बहुत तेज विंड्स चलती हैं और ये साइकिल अपने आप में रिपीट करती है। चार सीजन होते हैं टेम्परेट रीजन्स की अगर हम बात करते हैं तो। और ये जो सीजन है हमारे पास वो डिफरेंट होते हैं ट्रॉपिक्स से, क्योंकि देखिए हमने जो ट्रॉपिक्स में पढ़ा था रेन फॉरेस्ट पढ़े थे, इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट, वहां पे जो रेन आती है वो खाली रेनी सीजन, यहाँ पे खाली एक रेनी सीजन मिलता है, थ्रू आउट द ईयर आपकी रेन होती रहती है। ट्रॉपिकल मानसून में आपकी समर, विंटर और रेनी सीजन आता है, रेनी सीजन में आपकी रेन आती है सारी। ट्रॉपिकल समाना में समर्स में आपकी रेन मिलती है, वेट समर्स, और विंटर्स में आपकी रेन होती है तो ड्राई होती है। और यहाँ देखिए आपके चार सीजन आपको देखने के लिए मिल रहे हैं टेम्परेट रीजन में। अब यहाँ पे अगर हम वेजिटेशन की बात करते हैं आपका, तो जो डेसिडुअस फॉरेस्ट है वो शेड करते हैं लीव्स को कोल्ड सीजन में, ठीक है। लीव्स को कब शेड करते हैं? कोल्ड सीजन में शेड करते हैं, याद रखना। बाकी तो गर्मियों में शेड करते हैं ना, क्योंकि मॉइस्चर प्रोटेक्ट करने के लिए, बट यहाँ पे कोल्ड सीजन में शेड किया जाता है। एडेप्टेशन है, ये क्या है? एडेप्टेशन किस चीज के लिए? वहां पे जब जो आपके ट्रॉपिकल रीजन्स में आपके जो ये डेसिडुअस फॉरेस्ट मिलते हैं, वो आपकी जो लीव शेड करते हैं वो आपका समर्स में होता है, क्योंकि उन्हें लॉस ऑफ मॉइस्चर प्रोटेक्ट करना होता है, इसलिए वो यहाँ, और यहाँ पे किस लिए प्रोटेक्ट, अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं किस लिए? Against the winter snow and frost, क्योंकि लीव्स के ऊपर फ्रॉस्ट वगैरह जम जाएगी, तो इस वजह से ये यहाँ पे अपने आप को बचाने के लिए कोल्ड सीजन में शेड कर देते हैं लीव्स को। Shedding begins in autumn. Autumn को क्या बोलते हैं? फॉल सीजन बोलते हैं। Some of the common species यहाँ पे देख लीजिए, ओक है आपका, एल्म है, ash, birch, beech and poplar. Wetter areas आपके क्या मिलती है? विलोज मिलती हैं। विलोज क्या होते हैं? वो आ, ये विलोज वो ट्रीज होती है, वो वुड होती है जिससे कि आपके क्रिकेट बैट बनाया जाता है, जो कि जो मंगूस बैट होता है ना आपका, जो लाइट वेट बैट्स होते हैं वो आपके इस वाली वुड से बनाए जाते हैं। और ये जो इंडियन विलोज है ये आपकी कश्मीर में मिलती है। Higher up in the mountains, अगर हम देखिए स्कैंडिनेवियन हाईलैंड्स में बात करते हैं, रॉकीज में जाते हैं, एंडीज में, सदर्न एल्प्स हैं जो न्यूजीलैंड की, उनमें थोड़ा सा और ऊपर की तरफ चलते हैं तो वहां हमारे आपको डेसिडुअस जो ट्रीज हैं वो आपके रिप्लेस हो जाते हैं कॉनिफर्स से, जैसे कि पाइन हो गया, स्प्रूस हो गया, बिर्च हो गया, तो वहां आपको ऐसे ट्रीज भी देखने के लिए मिलते हैं, पाइन और स्प्रूस वगैरह भी देखने के लिए मिलते हैं। ये कहाँ मिलेंगे आपको? थोड़ा सा अगर आप ऊपर जाएंगे माउंटेनियस रीजन्स में आपको वहां देखने के लिए मिलते हैं। देखिए यहाँ पे जो आपकी इनकी इकोनॉमिक इकोनॉमिकल एक्टिविटी है, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट है, वो आपकी लुम्बरिंग पे। लुम्बरिंग क्या होता है? आपका जो वुड जो होता है, वुड कटिंग होता है, उसको फॉरेस्ट कटिंग को, आपका वुड कटिंग को फिर उसको बाद में ट्रांसपोर्ट वगैरह यूज करते हैं, उसको लुम्बरिंग बोलते हैं। उसके डेसिडुअस ट्रीज है यहाँ पे occur in pure stand. Pure stand का मतलब होता है कि एक ही टाइप की स्पीसीज, होमोजीनियस स्पीसीज होती हैं। तो अगर आपको एक ही टाइप की स्पीसीज बहुत जगह मिल जाए तो क्या होता है, पूरे एक ही रीजन है, मान लीजिए एक प्लॉट है, वहां पे आपको एक ही तरह का ट्री मिल गया, एक होमोजीनियस स्पीशीज मिल गई है, तो उसको काटना आपके लिए कॉमर्शियली क्या होगा, प्रॉफिटेबल होगा, इकोनॉमिकली वायबल होगा। जब हम इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट की बात कर रहे थे तो वहां पे हम लुम्बरिंग एक्टिविटी की बात करते हैं, करते थे, तो वहां पे क्या था, वहां पे प्रॉफिटेबल नहीं था, क्योंकि वहां पे एक ही प्लॉट में बहुत सारी स्पीशीज थी। अब अलग अलग स्पीशीज के ट्रीज को हम काटेंगे तो अलग अलग वुड्स मिलेंगी, जो कि कॉमर्शियली आपका प्रॉफिटेबल नहीं है, इकोनॉमिकली वायबल नहीं है, इसलिए वहां लुम्बरिंग इतनी आसान नहीं थी। बट यहाँ पे देखिए डेसिडुअस ट्रीज है, प्योर स्टैंड का मतलब है आपको एक ही स्पीशीज होमोजीनियस ट्रीज मिल रहे हैं आपके, तो इसलिए इनकी ग्रेट लुम्बरिंग वैल्यू है।
ओपन नेचर है फॉरेस्ट का, इसलिए यहाँ पे लुम्बरिंग इजी होती है। स्पार्स अंडर अंडर ग्रोथ जो है वो आपकी वो इतनी ज्यादा नहीं है, और इक्वेटोरियल फॉरेस्ट में बहुत घनी थी, वहाँ जंगल्स में ज्यादा जाना आसान नहीं था, हार्डवुड ट्रीज थे, हैवी वुड्स थी, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। तो लॉगिंग ऑपरेशंस में ये आपका यूजफुल रहता है। इजी पेनिट्रेशन, कोई घना जंगल नहीं होता है, यानी कि ये आपका मूवमेंट ऑफ लॉग्स में भी, आपके ट्रांसपोर्टेशन वगैरह में भी, ये आपकी जो वुड्स होती हैं बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होती हैं, तो उसका भी एक ईजी रहता है ट्रांसपोर्टेशन वगैरह, ठीक है। और जो डेसिड्यूस हार्डवुड्स हैं वो एक्सीलेंट है बहुत फ्यूल के लिए और इंडस्ट्रियल पर्पज के लिए, तो इसलिए यहाँ पे लुम्बरिंग एक्टिविटी काफी अच्छी चलती है। देखिए यहाँ पे इंडस्ट्रीज भी है आपकी, फिशिंग भी एक इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है यहाँ पे, particularly Britain, Norway, British Columbia, क्योंकि यहाँ पे आपका वार्म वाटर्स मिलते हैं, कोल्ड वाटर्स है, आपके न्यूट्रिएंट्स, प्लैंकटॉन्स वगैरह मिलते हैं फिशेस के लिए, और अच्छी फिशिंग यहाँ होती है। ब्रिटेन, फ्रांस एंड जर्मनी के सिग्निफिकेंट मिनरल रिसोर्सेज हैं और ये आपके हैवी इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन्स हैं। आपको पता ही है फ्रांस, जर्मनी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री वगैरह, और जो यहाँ पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ था वो आपके यूरोप में ही हुआ था, तो यहाँ इंडस्ट्रीज बहुत अच्छी है, ठीक है। और मैंने आपको एक चीज बताया, देखिए इंडस्ट्रियल रीजन जो इसी रीजन में आपको मिल रहे हैं, मैं इसी रीजन में बहुत ज्यादा आपको मिल रहे हैं। क्यों? मैंने आपको बताया था यहाँ पे जो आपका जो क्लाइमेट है वो अच्छा रहता है और मैक्सिमम ह्यूमन आउटपुट होता है। उस क्लाइमेट का क्या होता है, मैक्सिमम ह्यूमन आउटपुट होता है आपका, तो इसलिए यहाँ पे इंडस्ट्रीज हैं अपना, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम ह्यूमन आउटपुट आपको मिलता है, अच्छे वर्किंग आवर्स होते हैं और अच्छी प्रोडक्शन होती है, इसलिए यहाँ पे इंडस्ट्रीज बहुत सारी हैं आपकी। उसके बाद देखिए कुछ रीजंस मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि रूर रीजन है, कोल के लिए फेमस है यहाँ पे, तो कोल है तो यहाँ पे आयरन इंडस्ट्रीज आपको बहुत सारी मिलती है। देखिए इंडस्ट्रीज को कोल चाहिए होता है, तो रूर रीजन में आपके जर्मनी में बहुत हाई क्वालिटी का कोल मिलता है इस रीजन में आपका जर्मनी में, ठीक है। तो यहाँ पे इंडस्ट्रीज होती है। फिर यॉर्कशायर, मैनचेस्टर एंड लिवरपूल, ये ब्रिटेन में रीजन है। लिवरपूल और मैनचेस्टर तो आपने हिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, याद कीजिए, ठीक है। क्लोथ वगैरह के लिए सब यहाँ सिग्निफिकेंट सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग क्लोथ के लिए यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री मैंने आपको बताई ना, ये वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए डेनमार्क, नीदरलैंड और न्यूजीलैंड की बात करते हैं तो ये डेयरी इंडस्ट्रीज यहाँ पे बहुत अच्छी है, डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। तस्मानिया आपकी मेरिनो, मैंने आपको बताया तस्मानिया में आपकी मेरिनो शीप मिलती है, ठीक है। उस मेरिनो शीप से आपकी मेरिनो वूल प्रोडक्शन, जो कि मेरिनो वूल बहुत ज्यादा फेमस है। एग्रीकल्चर में देखिए यहाँ पे सीरियल्स, फ्रूट्स और रूट क्रॉप्स आपकी बहुत ज्यादा मिलती हैं होम कंजम्पशन के लिए। देखिए एक्सपोर्ट नहीं करते हैं एग्रीकल्चर, उतना उगाते हैं जितना वो सेल्फ कंज्यूम कर ले। नॉन वेस्ट यूरोप में जहां पे आपका बहुत ज्यादा क्राउडेड पार्ट्स हैं ग्लोब के, वहां पे क्या है, वहां पे उनका थोड़ा सा वो एक्स्ट्रा वहां पे एग्रीकल्चर होता है, क्रॉप्स एक्स्ट्रा क्रॉप्स होती है जो कि वो एक्सपोर्ट कर पाए। इनफैक्ट यहाँ पे ये देखिए एक्सपोर्टर्स कुछ नहीं है, ये बल्कि नेट इंपोर्टर्स हैं किसके, फूड क्रॉप्स के, स्पेशली वीट के। यहाँ पे क्या है, इनके ये जो ज्यादा पॉपुलेशन वाले एरिया है यहाँ पे उतना ये आपका फूड क्रॉप्स नहीं उगाते हैं, बल्कि फूड क्रॉप्स को कहाँ से, बाहर के कंट्री से इंपोर्ट कराते हैं।
और अगर हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो यहाँ पे हाई स्पीड बोट्स जो है वो आपकी बास स्ट्रेट से, देखिए चलो मैं आपको पहले बास स्ट्रेट दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड चलिए ये मैं आपको बास स्ट्रेट यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये है आपकी बास स्ट्रेट। देखिए स्ट्रेट क्या होता है, वो नैरो वाटर बॉडी होती है जो कि दो लैंड मासेस को सेपरेट करती है, दो ओशंस को कनेक्ट करती है। चलिए ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, ये आपका तस्मानिया है, तो ये ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को सेपरेट कर रही है बास स्ट्रेट आपकी, और कौन से दो ओशंस को लिंक करती है, पैसिफिक और इंडियन ओशन को आपकी लिंक करती है। चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं। तो बास स्ट्रेट हो गया, तो ऑस्ट्रेलिया से बहुत सारी बोट्स इस बास स्ट्रेट को क्रॉस करती हैं तस्मानिया के लिए, तस्मानिया में जाती है, ठीक है, और वहां से क्या लेके आती है, vegetables, tomatoes, apples and beans, ये सारी चीजें लेके आती है और ऑस्ट्रेलिया में वापस आती है। It's no wonder Australians nicknamed, इसलिए ऑस्ट्रेलियंस ने तस्मानिया को क्या गार्डन स्टेट नाम दे रखा है, क्या गार्डन स्टेट, यहाँ पे गार्डनिंग अच्छी होती है। बार्ले यहाँ पे बहुत अच्छा होता है, बार्ले को कहाँ हम भेज देते हैं, आपका बियर बनाने के लिए, विस्की की डिस्टिलेशन के लिए वहां पे बार्ले को भेजा जाता है। डेयरिंग देखिए यहाँ पे डेयरिंग काफी अच्छी मिलती है न्यूजीलैंड, तस्मानिया और ये आपका जो ऑस्ट्रेलिया है। टेम्परेट जो western margin type of climate है वो आइडल है फॉर इंटेंसिव डेयरिंग के लिए। चीज यहाँ पे आपका स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट है नीदरलैंड का, डेनमार्क और न्यूजीलैंड से हाई क्वालिटी बटर आपका आता है। मिल्क को हम आइसक्रीम के अंदर, क्रीम के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, क्योंकि क्रीम आपकी जल्दी खराब नहीं होती, जितना जल्दी आपका मिल्क खराब होता है उतनी जल्दी क्रीम खराब नहीं होती, और फिर उसको वो आपका पूरा मतलब ग्लोब पे, पूरा वर्ल्ड वाइड आपका एक्सपोर्ट होता है। तो फ्रेंड्स उसके बाद हम क्या करते हैं, डेयरिंग के अलावा यहाँ पे आपका कैटल को भी रखा जाता है, किसके, मीट प्रोडक्शन के लिए, बीफ कैटल के रखा जाता है। अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया में मीट प्रोडक्शन उनका प्राइमरी काम है। शीप्स आपके वूल और मटन के लिए दोनों के लिए रखी जाती है। ब्रिटेन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेस्ट नोन शीप ब्रीड्स मिलती हैं आपकी, और सदर्न हेमिस्फीयर में अगर हम बात करेंगे तो ये आपकी शीप रियरिंग जो है वो चीफ ऑक्यूपेशन है न्यूजीलैंड की। देखिए एक तो आपको इससे आपका मीट मिल जाती है, उससे आपका वूल मिल जाता है, दो दो काम हो रहे हैं। बीट शुगर भी यहाँ कल्टीवेट की जाती है। देखिए बीट शुगर आप खुद से देखिएगा, इससे आपकी शुगर भी शायद बनाई जाती है और ये भी यहाँ पे कल्टीवेट की जाती है। चलिए फ्रेंड्स आपके लिए लास्ट में एक क्वेश्चन पूछता हूँ, वो मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। जो चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट है हमारे पास, ठीक है, जो चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट है वहां पे जो आपकी रेनफॉल होती है वो समर्स में देखने के लिए मिलती है या फिर विंटर्स में देखने के लिए मिलती है। समर्स वेट होती है या फिर विंटर्स वेट होती है? मुझे कमेंट करके इसका आंसर दीजिए। पीछे मत जाइएगा, वीडियो में देखिएगा मत, अभी वीडियो पॉज कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि जो चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट है वहां पे आपको समर्स में रेनफॉल मिलती है विंटर्स में। ये ठीक है, ट्रिक क्वेश्चन भी हो सकता है, आप कमेंट करके मुझे बताइए। देखिए यहाँ पे हमने तीन क्लाइमेटिक रीजंस आपके कंप्लीट कर लिए हैं और फ्रेंड इन क्लाइमेटिक रीजंस को कंप्लीट करने में देखिए हमारी वीडियो ऑलमोस्ट वन आवर की हो गई है, टाइम लग रहा है क्योंकि यहाँ पे आपको मैं पूरा मैप में भी समझा रहा हूँ, एक एक चीज आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे इकोनॉमिकल एक्टिविटी क्या है, कौन कौन से कैसे आपके बंदे, कैसे आपके मतलब यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज, इकोनॉमिकल एक्टिविटीज, क्या यहाँ पे लोगों की ऑक्यूपेशन है, वो सारी चीज़ें हम बता रहा हूँ। फॉरेस्ट कैसे है यहाँ पे, कौन सी ग्रासेस है, कौन सी ट्रीज हैं, शीप रियरिंग वगैरह, तो ये सारी चीज़ें अगर हम इतना डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, हाँ, और ये इंपॉर्टेंट भी है आपका जीएस के लिए और ये सब चीज़ों के लिए, ठीक है। ऑप्शनल क्या आपका ये स्ट्रॉन्ग, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन फॉर्म कर देगी ये सीरीज आपकी।
ठीक है, तो इस वजह से यहाँ टाइम लग रहा है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, हम पूरा चीज़ सारी की सारी चीज़ कवर कर लेंगे। देखिए बहुत सारे जो आपके हैं यूट्यूब पे वो सारी चीज़ें कवर नहीं करा पा रहे हैं, हम तो सारी चीज़ आपको कवर करा रहे हैं, ठीक है। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी है, समझ आई है, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर एंड सब्सक्राइब, कमेंट करके मुझे बताइए आप वीडियो कैसी लगी है, ठीक है। और जो मैं बीच बीच में क्वेश्चन पूछता रहता हूँ, आप उस क्वेश्चन का आंसर नहीं करते कमेंट में, तो वो भी आप कमेंट करके मुझे आंसर बताइए। अभी मैंने पूछा ना कि चाइना का क्लाइमेट कैसा होता है, विंटर्स में रेनफॉल होती है, समर्स में रेनफॉल होती है, ट्रिक क्वेश्चन है, तो आंसर कीजिएगा कमेंट में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.